हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का adda247 के शानदार ias pcs platform पर। मेरा नाम है रुद्र गौतम और आज के सेशन में हम लोग फिनिशिंग करने वाले, मतलब आज का ये सेशन कंप्यूटर का आखिरी सेशन होगा। नो डाउट आज 30 है, कल एक होगी, लेकिन मैं ऐसा इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि कंप्यूटर पे हमने मेनली सारी बातें पढ़ चुके हैं। मुझे पता है कुछ टॉपिक्स जो रह गए हैं तो वो आज की क्लास में मैं फिनिश कर दूंगा, क्योंकि इंग्लिश का कुछ पोर्शन बाकी है तो वो हम लोग सुबह 6 बजे कल की क्लास में कर लेंगे कि इंग्लिश के 3-4 सेशन लगवा देता हूँ और एक गवर्नमेंट स्कीम वाले जो सेगमेंट है उसको लगवा देता हूँ ताकि आपका रिमेनिंग पोर्शन भी पूरा हो जाए। तो स्वागत है आप सभी का adda247 के शानदार प्लेटफॉर्म पर। एक छोटा सा मैं आपको एक, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पर मेंशन कर देता हूँ, एक छोटा सा पॉइंट मेंशन कर देता हूँ। ये यार, आप लोग जैसे ही आपका EPFO Exam हो जाएगा, 3 तारीख से हमारा शेड्यूल ये होने वाला है, है ना। और इस शेड्यूल में हम लोग सुबह मॉर्निंग में जितने भी स्टेट PCS हैं, फॉर एग्जांपल उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, हरियाणा, वैसे हरियाणा का तो सेपरेट भी चलेगा, हरियाणा का हमारा एक सेपरेट चैनल है, और आपका बिहार, उत्तराखंड, जम्मू कश्मीर, इन सभी के स्टेट PCS मॉर्निंग में चलेंगे। और चूंकि राजस्थान आरएएस आ चुका है एग्जाम, आप सबको फॉर्म फिल करना है क्योंकि सभी राज्यों के एस्पिरेंट जो है राजस्थान का फॉर्म फिल कर सकते हैं। तो आरएएस जो एग्जाम है, 905 वैकेंसीज है, बहुत बड़ी वैकेंसीज है, तो आरएएस की बहुत बड़ा नंबर निकला तो, और बेसिकली मैं राजस्थान से भी हूँ और मैंने ये एग्जाम देखा है बहुत अच्छे से। तो यहाँ पर आप लोग इस फॉर्म को फिल कर दीजिए और ये जो आरएएस आरपीएससी का जो आरएएस एग्जाम है उसकी तैयारी इवनिंग वाले स्लॉट में इसी चैनल पर होना स्टार्ट हो जाएगी। तो आप लोग हमारे चैनल से जुड़े रहिएगा, लगातार पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए, है ना। तो ये मैं एक बार बीच में और दिखा दूंगा। और ये आज की जो क्लास है कंप्यूटर की, वो ऑलमोस्ट आखिरी क्लास है, ठीक है। चले शुरू करें। एक बार प्लीज दम लगा के लाइक और शेयर कर दीजिएगा। Good morning everyone. Nishtha Gupta, Kishan Singh, Rajshri Daksh, S M A 24।
कोई बात नहीं बेटा। एस एम ई ट्वेंटी फोर आप हो क्लास में, आप क्लास में हो, यदि आप क्लास में हो तो एक बार कंफर्म कर दो। चले शुरू करें, शुरू करें। तो प्रिंटर्स वाला पूरा सेगमेंट मैंने आपको ये पढ़ा दिया था, प्लॉटर, ड्रम, ये मैंने क्वेश्चंस आपको मेरे प्रीवियस लेक्चर में करवा दिए हैं। तो जो केवल बचा हुआ सेगमेंट है उसको करेंगे। यूपीएस आपको पता है ना, अनइंटरप्टेड पावर सप्लाई होता है। यूपीएस क्या होता है? अनइंटरप्टेड पावर सप्लाई ना। यूपीएस क्या होता है? अनइंटरप्टेड पावर सप्लाई होता है। और जब भी कभी कंप्यूटर को, जैसे जैसे लैपटॉप में तो आजकल बैटरी बैकअप आ रहा है, लैपटॉप में तो बैटरी बैकअप आ रहा है, लेकिन आज की तारीख में पहले जो पीसी हुआ करते थे ना, पर्सनल कंप्यूटर, वो तो लाइट जाती ऑफ हो जाते थे, तो उनके लिए अलग से हमको यूपीएस लगाना पड़ता था। तो जो जो बच रहे हैं सेगमेंट, जैसे प्रोग्रामिंग वाला सेगमेंट बच रहा है बेटा, ये बेसिक कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन पूरा मैंने करवा दिया है, है ना। यदि आपने रिवीजन नहीं किया है ना, तो मैं बताऊं आपको कि रुद्र सर कंप्यूटर, और वहां पर पार्ट वन टू थ्री फोर ऐसे टेन तक, टेन तक मैंने आपको थ्योरी पढ़ाई हुई है। तो मैं बता दूं आपको कि मेरा जो पहला लेक्चर है कंप्यूटर का वो सुपर इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वो कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन ऑफ मेमोरी पर आधारित है। क्योंकि मैं आपको आज लास्ट लेक्चर बोल रहा हूं, इसलिए जिनका भी जो सेगमेंट बचा है वो ये पढ़ लेना। एक वीडियो है यार कंप्यूटर रुद्र सर इस नाम से, और वो थ्योरी के वन से लेके टेन तक लेक्चर से, तो उसमें पहला तो पढ़ ही लेना, ठीक है। नमस्कार नमस्कार, सब लोग शेयर कर दीजिएगा। तो कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन हमने अच्छे से पढ़ लिया, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट है ना, ये सारी चीज़ हमने पढ़ ली है, ठीक है। तो जो नहीं पढ़ा है उस पर आ जाएंगे। सेकेंडरी मेमोरी, ये blue ray disc, holographic disc वगैरह ये सब पढ़ लिया है, हिस्ट्री पढ़ ली हमने, ये सब पढ़ लिया है ना। आज आज केवल फिनिशिंग दूंगा मैं आपको, है ना। जनरल पर्पस कंप्यूटर, देखो जनरल पर्पस कंप्यूटर तो क्या होते हैं, जो हमारे पर्सनल कंप्यूटर्स होते हैं, पीसीज होते हैं, जो फोर्थ जनरेशन के कंप्यूटर है, जैसे main frame computer, servers, laptop या फिर सुपर कंप्यूटर, ये जनरल पर्पस है। कोई स्पेशल पर्पस का कौन सा होगा, जो एयरक्राफ्ट कंट्रोल सिस्टम है, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन है, या फिर एटीएम मशीन है, वो पर्टिकुलर प्रकार का कंप्यूटर हो गया जो विशेषकर उसी के लिए बनाया गया। जैसे कॉकपिट होता है ना, एयरक्राफ्ट में कॉकपिट होता है, कॉकपिट जहां पर पायलट बैठता है, तो वहां पर जो सिस्टम है वो क्या है, वो है special purpose computer. Now the third point, now the third point is, now the third point is एक और चीज होती है, एक तो रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम होता है, वो ऑपरेटिंग सिस्टम है जो रियल टाइम है। मैं सारी बातें अब है ना एक के बाद एक बस बताता जाऊंगा कि ये होता है, ये होता है। रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम जो होता है वो होता है कि समय जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है उन कंप्यूटर्स में। जैसे कॉकपिट में या एयरक्राफ्ट में जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो hard real time operating system है, क्योंकि उसमें मिसाइल्स होती हैं। एक माइन्यूट सा भी गैप हो गया माइक्रो सेकेंड्स में, मिसाइल लेट छूटी तो शायद वो सही टारगेट पे नहीं पहुंचेगी। तो यदि टाइम एक ऐसा फिगर है जिसमें डिजास्टर हो सकता है तो वो है hard real time system. But time का सिंक्रोनाइजेशन बहुत हार्ड टाइमिंग है, हार्ड बाउंड है उसमें। सॉफ्ट रियल टाइम सिस्टम भी वो होता है जिसमें टाइमिंग का इंपॉर्टेंस तो है लेकिन कोई डिजास्टर नहीं होगा। जैसे जैसे मैं बोल रहा हूं और मेरा ऑडियो वीडियो में गैप आ रहा है, कई बार ऐसा होता है ना, लैगिंग करता है साउंड, तो वो जो चीज़ है वो सॉफ्ट रियल टाइम सिस्टम होता है। Soft real time system clear हो गया। गुड मॉर्निंग बेटा, गुड मॉर्निंग सबको। Ankit Chaudhary, Virendra Pal, Chetak, Ravikant Chaudhary, Harshita, Megha, good morning, Prem Shankar, good morning everyone. तो ये होता है स्पेशल पर्पस और जनरल पर्पस कंप्यूटर। जल्दी जल्दी क्विकली कर लेंगे। क्लाइंट और सर्वर आर्किटेक्चर आपको पता है कि क्लाइंट और सर्वर होगा। वर्क स्टेशन जो होते हैं ये कंपैरेटिवली ज़्यादा कैपेबिलिटी रखते हैं, फास्टर होते हैं। और जैसे फॉर एग्जांपल ग्राफिक्स प्रोसेसिंग के लिए वर्क स्टेशन होते हैं, तो ये भी पर्सनल कंप्यूटर होते हैं लेकिन ये ज़्यादा ताकतवर होते हैं। मल्टीटास्किंग भी होते हैं। कौन से work station? Personal computer fourth generation के कंप्यूटर होते हैं जिसमें माइक्रो प्रोसेसर होता है। Laptop, palm top, palm top वो जो हाथ में आ जाए, लैपटॉप आपको पता है जो गोद में आ जाए, लैपटॉप, ठीक है। मतलब hard start, cold start, cold boot, ये सब कोल्ड बूटिंग, बूटिंग वो प्रक्रिया है जिसमें कंप्यूटर शुरू होता है और उसमें एक समय लगता है। क्यों? क्योंकि बूटिंग जो है ना एक्चुअल में तो पूरा operating system hard disk drive पे, लेकिन हार्ड डिस्क, लेकिन सीपीयू जो है रैम के पास जाता है तो रैम तो खाली पड़ी है। क्यों? क्योंकि रैम एक टेम्परेरी मेमोरी है, तो वहां पर कोई भी डेटा नहीं मिलेगा कि ऑपरेटिंग सिस्टम का है। तो परमानेंट जो मेमोरी होता है वो रोम होता है, एक प्राइमरी मेमोरी जो परमानेंट है वो रोम है। वहां पर कुछ ऑपरेटिंग सिस्टम की फाइल्स होती हैं जिनको, और इसीलिए रोम को बूट स्ट्रैप लोडर भी कहते हैं, क्योंकि बूटिंग वहां से शुरू हुआ, सीपीयू के अंदर कंटेंट आया कि भाई कहाँ है मेन मेमोरी की, कहाँ है ऑपरेटिंग सिस्टम की फाइल्स, फिर वो रैम में जाएगा। चूंकि अब सीपीयू के रजिस्टर में लिंक आ गया है, रैम की मदद से हार्ड डिस्क ड्राइव पर डेटा को एक्सेस किया जा सकता है।
ठीक है, तो हार्ड डिस्क ड्राइव पर पूरा ऑपरेटिंग सिस्टम होता है, लेकिन शुरुआती बूटिंग फाइल रोम में होती है जो मदरबोर्ड पर है, और वहां से ये प्रोसेस स्टार्ट होता है। फिर हार्ड डिस्क ड्राइव से पूरा ऑपरेटिंग सिस्टम रैम में लोड होके आता है, प्रोसेस होता है, उसका आउटपुट जनरेट होता है। और इसीलिए कंप्यूटर को शुरुआत में एक समय लगता है ऑन होने में, जिसको बूटिंग टाइम कहते हैं। बूट स्ट्रैप लोडर हम रोम डिवाइस को कहते हैं, जो एक परमानेंट प्राइमरी मेमोरी, एकमात्र परमानेंट प्राइमरी मेमोरी कौन सी है? रोम है। यस, और ये ईपी रोम है ना, यूवी ईपी रोम, ईईपी रोम, इस तरह की रोम कहलाती है। तो जब जब भी नए सिरे से कंप्यूटर स्टार्ट होता है तो hard start, hard boot, cold start, cold boot कहलाता है, है ना। चलिए, बायोस क्या है? Basic input output system. यहाँ पे सबसे पहले एक्टिव होने वाली डिवाइस बायोस है। BIOS basic input output system, और इसमें एक post, P O S T, post. Post का मतलब क्या होता है? पोस्ट का मतलब होता है, कोई बताएगा? गुड मॉर्निंग बेटा, गुड मॉर्निंग सबको, खुश रहिए, मस्ती से पढ़ाई करिए। ये कंप्यूटर की लास्ट क्लास है, कल इस समय पर इंग्लिश पढ़ा रहा हूँ क्योंकि इंग्लिश की कुछ ड्यूज़ हैं, और कल एक और चीज़ कर रहा हूँ, गवर्नमेंट स्कीम वाला पूरा एक सेगमेंट और ले आऊँगा। बायोस क्या है? Basic input output system. ये इसके अंदर एक पोस्ट प्रोसेस होता है जिसको बोलते हैं पोस्ट, है ना। पोस्ट लिख के बताऊं एक बार आपको, वो आपको याद रखना है, एग्जाम में आता भी। P O S T, power on the self test. क्या बोलते हैं? Power on the, power on the self test. Power on the self test का मतलब क्या है कि पोस्ट ऑपरेशन से पता चलता है कि कैसे कंप्यूटर जो है अपने आप अपने अपनी सारी यूनिट्स को, मेमोरी यूनिट्स को चेक करता है कि क्या वो प्रॉपरली कनेक्टेड है नहीं है। नहीं होता तो वो कंप्यूटर अपने आप तीन बार बीप साउंड करके बंद हो जाता है। Power on the self test, yes. ठीक है, आगे चलें। चलिए, तो ये सब मैंने पढ़ा दिया है आपको, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस के बारे में पढ़ा दिया। ये फाइल मैंने मेरे टेलीग्राम चैनल पर आपको पोस्ट करी दी है, मेरे टेलीग्राम चैनल पर पोस्ट करी दी है। नहीं पता है तो ये रहा वो टेलीग्राम चैनल, Rudra sir Adda247। और जिसने भी वो मेरा एग्ज़ाम हैंडलिंग वाला सेशन नहीं देखा है तो आप एग्ज़ाम हैंडलिंग नाम डाल के EPFO Rudra sir से वॉच कर लीजिए। कल मैंने एक वीडियो बनाया था और उस पर लगभग लगभग आठ हज़ार से ज़्यादा लोगों ने देख लिया। कल तीस मिनट का एक वीडियो था, यदि वो ना आपने नहीं देखा है तो उसको देख लेना, क्योंकि वाकई में एग्ज़ाम में वो आपकी बहुत मदद करेगा, है ना, आपको एग्ज़ाम हैंडल करना आ जाएगा। चलिए, हम्म यहाँ तक ठीक है। होम टैब वगैरह ये थे, ये सारी चीज़ें मैं पढ़ा चुका हूँ आपको। और इस पर क्वेश्चन और शॉर्टकट कीज करवा दिया, किस पर, एक्सेल, पावर पॉइंट इस पर करवा चुका हूँ, है ना, ये सब करवा चुका हूँ। एक बार शॉर्टकट कीज देख लेना, मैंने पढ़ा दिया है। डेटाबेस को करवा ही दिया था, ठीक है, आंसर व्यूज लेवल पे, ये लॉजिकल लेवल सुपर की कैंडिडेट की पढ़ा दिया था ब्रांच। कंप्यूटर हैकिंग नहीं पढ़ाया था तो उस पर एक बार बात कर लेते ना। कंप्यूटर हैकिंग पर मैं बहुत अच्छा हूँ बेटा, आप कैसे हैं, सब लोग कैसे हैं? एक बार शेयर करना ना, सब लोग सेशन को शेयर कर देना ताकि बाकी बच्चे भी आ जाएंगे यार। हैकिंग नहीं पढ़ाया है तो इस पर बात कर लेते थोड़ा सा। Hacking is an attempt to exploit a computer system, a private network, जो जो उसकी सिक्योरिटी को ब्रीच करके हम लोग उसके अंदर एंटर कर जाते हैं। एक बहुत ही अच्छा और ताकतवर सिस्टम है, उसके अंदर भी यदि कोई हैकर पहुंच जाता है तो उसको क्रैकर कहा जाता है। Hacking is an attempt to exploit a computer system और a private network inside a computer. It is unauthorized access to control over computer. और इसमें से स्पूफिंग, स्पूफिंग अटैक मतलब फेक, फेक जीमेल आईडी से वो दूसरे कंप्यूटर में एंटर होता है, वो स्पूफिंग अटैक होता है। ट्रोजन हॉर्स, पासवर्ड को क्रैक कर लिया जाता है। वेरियस टेक्निक होती है। इवन, इवन हमारे, हम लोग जो की टाइप कर रहे हैं उसको भी एक रोबोट बॉट जो होता है वो नोटिस कर लेता है कि उसने क्या क्या कीज को टाइप किया है। गुरुकल तो सभी क्या होता है, सफारोवा, नहीं मैं नहीं समझा। चंदा माही क्या मतलब है गुरुजी, कल तो सभी सफरोवा रहेगा तो कैसे क्लास लेंगे? सफर में होंगे, रास्ते में होंगे, ऐसा बोल रहे हैं कि आप क्या बोल रहे हैं नहीं समझ पाया। कंप्यूटर वायरस एक मैलिशियस सॉफ्टवेयर होता है, program loaded on a user's computer, उसको लोड करवा दिया जाता है और यूजर को पता ही नहीं होता, without his knowledge malicious action वो ये करते रहते हैं। Stuxnet, Petya, WannaCry, code, code red, Melissa, याद रखो ये नाम। सैसर क्या है, Zeus, Mydoom, crypto locker, flashback, ये सब एग्जाम्पल है वायरसेस के। इसके बारे में मैंने थोड़ा बहुत बताया था आपको। It was created by, और एक पंद्रह साल के बच्चे अल्क क्लोनर के द्वारा वायरस पहली बार बनाया गया था 1982 में, जो सेल्फ रेप्लिकेट कर देता, अपने आप को बार बार रेप्लिकेट करता। देखा होगा ना आपने, आपके फोल्डर्स में रेप्लिकेट होता है। दुआ गुरु जी आपकी, हम भी ठीक है, बहुत बढ़िया बेटा, शेयर करके आती हूँ। हाँ सब लोग शेयर कर दीजिए।
चंदा माही आप क्या बोल रहे हैं मुझे समझ में नहीं आया। और कौन कौन बच्चे आ गए हैं? हम्म, रेखा यादव गुड बेटा। और कौन कौन आ गए एक बार गुड मॉर्निंग तो बोल दिया करो ताकि मुझे पता चल जाए कौन कौन। ये की लॉगर की बात कर रहा था मैं। की लॉगर, की लॉगर क्या होता है, हम लोग कुछ भी टाइप कर रहे हैं ना, उसको कीज, कीबोर्ड में जो की टाइप किया है उसको नोट कर लेता है अपने आप से और बता देता है कि एक्चुअल में पासवर्ड वगैरह क्या है। ठीक है, गुड मॉर्निंग, बरसात और मौसम चल रहा है, ठीक है। बॉटनेट का मतलब क्या है, ऑटोमेटिकली एक बॉट होता है, set of network connected computer devices for malicious purpose, है ना, बुरे कामों के लिए। रैंसमवेयर फिरौती के लिए। कंप्यूटर वॉर्म क्या होता है, ये मेलिशियस होता है, सेल्फ रेप्लिकेटिंग प्रोग्राम होता है, अपने आप रेप्लिकेट करता चला जाता है। स्टुक्सनेट ये मोस्ट फेमस कंप्यूटर वॉर्म है। वॉर्म का मतलब एक कंप्यूटर कीड़ा जो, जो लगातार अपने आप को कॉपी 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 बनाता चला जाता है। की लॉगर और ट्रोजन हॉर्स, ये क्वेश्चन जरूर आएंगे। रूटकिट जो है ये क्या होता है, हमारा रूटकिट जो है ये एक प्रकार का मैलवेयर और कंप्यूटर के, कंप्यूटर की जो मेमोरी होता है उसमें सीक्रेटली वहां पर चुपचाप रूटकिट में यूनिक्स लाइनक्स वगैरह में भी जाके बैठ जाता है रूटकिट, ठीक है, है ना, हाँ। और ये अपनी प्रेजेंस को हाइड कर लेता है कंप्यूटर। स्पाईवेयर तो आपके यूजर नेम और पासवर्ड को स्पाई करने के लिए होता है। एडवेयर अनवांटेड एडवर्टाइजमेंट आपके पास आती रहती है वो सॉफ्टवेयर। फिशिंग एक साइबर अटैक होता है, use to steal user data including login credential and credit card number. हम लोग क्या, वो क्या करते हैं फिशिंग में, एक ईमेल अब वेपन की तरह से, ट्रिक की तरह से यूज किया जाता है, रिसिपेंट के, रिसिपेंट को भेजा जाता है जानबूझ के उसको बिफूल पागल बनाने के लिए, लेकिन उस पर जब क्लिक करता है तो इस प्रकार से messages receive from real company, ऐसा लगता है कि रियल कंपनी से मैसेज आया है लेकिन वो फेक होता है, और हम इस पर क्लिक कर देते हैं और उसके बाद हमारा कंप्यूटर सिस्टम पे वो वायरस एक्टिवेट हो जाता है। तो ये है फिशिंग अटैक। स्मर्फिंग, स्मर्फिंग देखो कोई कंफ्यूज मत होना, डिनायल ऑफ द सर्विसेज है, है ना। डिनायल ऑफ द सर्विसेज का मतलब क्या होता है, अचानक से पूरा नेटवर्क क्रैश हो जाता है और हमारा सिस्टम काम करना ही बंद कर देता है, डिनायल ऑफ द सर्विसेज। और वॉल्यूम ऑफ बहुत ज्यादा एक्सेस एक्टिविटीज हमारे ऊपर लोड आना स्टार्ट हो जाता है, है ना। सर जी कभी-कभी बफरिंग हो रहा है, अभी तो नहीं हो रहा होगा बेटा। लाइक और शेयर कर दीजिए। हाँ बिल्कुल यार, आज जनता कम दिखाई दे रही है, सभी लोग लाइक और शेयर कर देंगे। तो स्मर्फिंग क्या है, traffic through manipulate IP address network and this type of attack can be result high volume of excessive activity, उसके कारण सर्वर और आईटी सर्वर जो है वो सेटअप बिल्कुल तबाह हो जाते हैं। तो वो डिनायल ऑफ द सर्विसेज का मतलब काम करना ही मना कर देता है।
तो ये flooding and network of large volume traffic through the manipulation of IP address, है ना, ये आईपी एड्रेस के थ्रू मैनिपुलेट किया जाता है, ये स्मर्फिंग कहलाता है, ठीक है। फिशिंग भी आपको पता चल गया, denial of the service, yes. ये फुल फॉर्म सारी मैंने करवा दी है यार, है ना। एक बार जो जो फाइल दी है मैंने उसको जरूर पढ़ लेना, बार कोड ये सब मैंने आपको पढ़ाई थी। The code for web page H T M L, H T M L हो जाएगा इसका answer. When to send email, तो describe the content of message, तो वो सब्जेक्ट होता है, सब्जेक्ट में क्या भेज रहे हैं हम लोग उसका मेन इंफॉर्मेशन होता है। स्लोएस्ट जो है वो डायल अप सर्विसेज होगा। और what kind of data send email, ये सभी होंगे, ऑडियो वीडियो पिक्चर एनिमेशन वगैरह सब। Which media does not come under the guided media, तो गाइडेड मीडिया में माइक्रोवेव नहीं आएगा। गाइडेड का मतलब जो कम्युनिकेशन सीधा सीधा हम लोग स्पेस में छोड़ देते हैं। लाइक और शेयर कर देना। अच्छा, सभी लोग ट्रेन या बस में होंगे तो ट्रेन या बस में लैप वो आप फ़ोन चला लेना, कान में ईयरफोन लगा लेना और पढ़ते चले जाना, है ना। Is it clear? ठीक है, हम्म, thank you बेटा सोनू, धन्यवाद। हाँ, यहाँ तक सारी बात क्लियर है। तो ये सारी चीज़ें हो गई हैं। तो डायल अप वगैरह, PSTN, public switch telephone network, internet service provider, ये इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं। चलो आगे चलते हैं। डिजिटल सब्सक्राइबर लाइन में asymmetric digital subscriber line, symmetric digital subscriber line, DSL, ये ये जो है स्पीड के लिए इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर DSL service can deliver simultaneous with wire telephone services on the same telephone line since DSL uses higher frequency band. तो डीएसएल का मतलब डिजिटल सब्सक्राइबर लाइन का मतलब जो टेलीफोन की लाइन आ रही है उसके ऊपर ये डेटा को क्या किया जा सकता है, डेटा को बैठाकर एनकोड करके, है ना, ठीक है, भेजा जा सकता है। डीएसएल फिल्टर, तो ये ये किसके लिए बोल रहा है कि भाई हायर फ्रीक्वेंसी पर टेलीफोन सर्विसेज लाइन पर भेजा जा सकता है। और यहाँ पर देखिए डीएसएल सर्विसेज जो है 100 मेगाबिट, 100 एमबीपीएस वाली जो स्पीड थी ना वो है ये जो पहले आया करती थी, है ना, ठीक है, जो ब्रॉडबैंड सर्विसेज में आया करती थी, राइट। चलो लीज्ड लाइन वगैरह ठीक है, लीज्ड लाइन तो लीज लाइन डेडिकेटेड लाइन होती है। केबल मॉडेम जो है ठीक है, इसकी भी आवश्यकता नहीं है इतनी। तो ये पूरा ओएसआई लेयर मॉडल मैंने पढ़ा दिया था आपको, याद आ रहा होगा आपको, है ना, ओएसआई लेयर मॉडल मैंने पढ़ा दिया था आपको। तो ये याद रख लेना, यदि याद नहीं है तो। फर्स्ट लेयर कौन सी है, physical layer, second data link layer, third network layer, fourth transport layer, fifth session layer, six presentation, seventh application.
ये ये हमारे हार्डवेयर को हार्डवेयर से कनेक्ट करने के लिए, एक डिवाइस जैसे कंप्यूटर से मॉडेम को कनेक्ट करने के लिए, फिर मॉडेम से हब, हब से ब्रिज, ब्रिज से राउटर, तो one device to another device confirm हो कि हाँ पैकेट चला गया, फिर इसके बाद दूसरी डिवाइस, तो ये one device to another device data packet के कंफर्मेशन कौन देता है? डेटा लिंक लेयर। एक नेटवर्क से दूसरे नेटवर्क पर डेटा पहुंच गया है, वो नेटवर्क लेयर है। एक एंड से, मतलब यहां से आपने मुंबई में आपके दोस्त को कोई मैसेज भेजा तो इस एंड से दूसरे एंड पर मैसेज पहुंच गया है और उसका एक्नॉलेजमेंट भी मिल जाए, तो वो ट्रांसपोर्ट लेयर है। सेशन लेयर तो डेडिकेटेड ऐसा लगता है कि कोई वायरलाइन ही कनेक्ट हो गई हो, जैसे आप वीडियो कॉल और ऑडियो कॉल करते हैं तो वो डेडिकेटेड वायरलाइन ही कनेक्ट हो गई हो, तो वो सेशन लेयर है। प्रेजेंटेशन लेयर में हम लोग एनक्रिप्शन जो टेक्नोलॉजीज हैं वो प्रेजेंटेशन लेयर में होता है, और एप्लीकेशन लेयर में जितने भी ऊपर की प्रोटोकॉल्स हैं जैसे एस एम टी पी है ना, H T T P, file transfer protocol, D N S, ये सारी की सारी चीज़ें, ठीक है, है ना। तो इसको आज की तारीख में O S I open system interconnection use नहीं होता है, आज की तारीख में इसका प्रयोग करते हैं। तो होस्ट टू होस्ट या network layer, host to host protocol, ये दोनों को मर्ज करके बना दिया गया। ये नेटवर्क लेयर हो गया, transport layer as it is हो गया, और इन तीन लेयर को मिलाकर एप्लीकेशन लेयर बोल दिया गया। तो प्रेजेंटेशन लेयर का काम क्या है? एनक्रिप्शन करना, ताकि कोडिंग भाषा में डेटा जाए, उसको कोई ब्रीच ना कर पाए, रास्ते में हैक ना कर पाए, ठीक है। तो सबसे पहले यहां पर देखिए कुछ पॉइंट्स जो मैंने आपको नहीं पढ़ाए तो वो एक बार प्लीज रिवाइज कर लीजिएगा। सभी लोग जितने भी प्यारे बच्चे हो आप लोग सभी एक बार शेयर कर देंगे यार, ताकि दूसरे एस्पिरेंट्स भी आ जाएंगे। मेरी वॉइस में कोई लैगिंग वगैरह तो नहीं हो रही है ना? सब कुछ प्रॉपर और स्मूथ आ रही है आवाज? कंफर्म कर दीजिएगा एक बार। Data link layer, data link layer जैसा मैंने आपको बताया, यहां पर कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स आ रही हैं जो एग्जाम में आ सकती हैं, उनको थोड़ा सा डिफाइन कर देता हूं जो यहां पर लिखा हुआ है। Data link layer one device to another device, एक डिवाइस से दूसरे डिवाइस तक डेटा को भेजने का काम करता है, है ना, जैसे मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले बताया था। और उसमें नेटवर्क इंटरफेस कार्ड जो है, निक कार्ड, ये नेटवर्क इंटरफेस कार्ड पर ही मैक एड्रेस होता है, मीडिया एक्सेस कंट्रोल, जो हमारे किसी भी डिवाइस का परमानेंट एड्रेस होता है, और उसी से हमें ये पता चलता है कि ये डिवाइस है किसकी, किसके नाम पर। जैसे मेरा लैपटॉप है, मेरे नाम पर बुकड है, तो वो परमानेंट मीडिया एक्सेस कंट्रोल उसके ऊपर है, ठीक है। So it is used for encoding, decoding, logical organisation, data bits. It make physical appearance error free बनाता है कि एक डिवाइस से दूसरे डिवाइस पर डेटा प्रॉपरली पहुंच जाए, जैसे स्विच से ब्रिज, ब्रिज से हब वगैरह आगे से आगे चलता जाए, है ना। तो यहां पर क्या होता है, मल्टी लेयर, ये प्रोटोकॉल्स दो डिवाइस के बीच में चलती है। तो एक तो मैंने बता दिया था आपको मीडिया एक्सेस कंट्रोल, ये एक फिजिकल एड्रेस होता है, हर डिवाइस का अपना यूनिक होता है और वो रजिस्टर्ड भी होता है, है ना, और ये आपके नाम से रजिस्टर्ड होता है। C S M A C D, ये, ये जो डेटा लिंक लेयर है उसमें C D collision, C O collision, collision detection का फैसिलिटी होता है। डिटेक्शन, कॉलिजन डिटेक्शन का मतलब क्या होता है? मतलब हमारी जो बिट्स है ना वो लगातार रास्ते में जा रही है, और यदि, और यदि, और यदि कॉलिजन डिटेक्शन का मतलब है कि बिट आपस में टकरा जाए, है ना, बिट आपस में टकरा जाए तो उसका कुछ निर्धारण, उसका सॉल्यूशन किया जा सके, है ना, उसका निर्धारण किया जा सके, ठीक है। तो कैरियर सेंस मल्टीपल एक्सेस, ये तो हो गया सी एस एम ए। और कॉलिजन डिटेक्शन मतलब बिट्स में आपस में कॉलिजन ना हो, अदरवाइज क्या हो जाएगा, देख लो एक बार। सी एस एम ए क्या है, जो यहां पर फुल फॉर्म है, एग्जाम में फुल फॉर्म आ सकती है, कैरियर सेंस मल्टीपल एक्सेस। और यहां पर बिट्स के बीच में आपस में किसी प्रकार का कोई कॉलिजन ना हो, और कॉलिजन हो जाएगा तो बिट मिस हो गई तो डेटा कुछ का कुछ बन जाएगा, एक बिट से डेटा पूरा चेंज हो सकता है। तो कॉलिजन डिटेक्शन को रोकना, और ये काम किसका है, डेटा लिंक लेयर का है, जो सेकंड लेयर है ओएसआई के अंदर। तो ईथरनेट इस तरह की प्रोटोकॉल यूज करती है सी एस एम ए की, ठीक है। और लॉजिकल लिंक कंट्रोल का मतलब क्या है, it is responsible for frame management, error checking. क्योंकि आपको पता है ना रिपीटर्स होते हैं, रिपीटर्स क्या करते हैं, किसी भी कारण से यदि कोई एरर है, बिट मिस हो गई तो उसको रिपीट करके जनरेट करता है। दूसरा क्या होता है, दूसरा होता है, हाँ दूसरा होता है कि राइट रिपीटर्स, एक होता है एम्पलीफायर, यदि सिग्नल अटेन्यूएट हो रहा है तो एम्पलीफायर काम करेगा। Is it clear? चले आगे बढ़े। नेटवर्क लेयर में, नेटवर्क लेयर में मेनली क्या होता है, राउटर पे काम करता है, एक नेटवर्क से दूसरे नेटवर्क पर जो डेटा पहुंच रहा है, तो यहां पर मेनली नेटवर्क लेयर पर राउटिंग होगा। नेटवर्क लेयर पे क्या होगा, राउटिंग। राउटर्स यहां पर होते हैं जो, जो शॉर्टेस्ट पाथ को, शॉर्टेस्ट पाथ के अनुसार डेटा पैकेट को, क्योंकि पूरे नेटवर्क पर जो डेटा है वो डेटा पैकेट के रूप में जाएगा। So network provides the shortest path of transmitting data and network communication to avoid congestion. किसी भी प्रकार का नेटवर्क के ट्रैफिक को रोका जाता है, कंजेशन को। Data is transmitted in the form of packet और लॉजिकल नेटवर्क पाथ पे आईपी एड्रेस की मदद से आगे से आगे, आगे से आगे एक जो रूट है, क्योंकि पूरी एल्गोरिथम सेट होती है, उस राउटर को पता होता है कि उस डेटा पैकेट को कहां से भेजा जाए कि वो शॉर्टेस्ट, शॉर्टेस्ट रूट, रूट से अपने आप चला जाए।
सो लॉजिकल एड्रेसिंग क्या है? Placing IP address of the sender and receiver in header. Header में और फुटर, पता है डेटा पैकेट जो होता है उसमें हेडर और फुटर होता है, आगे के परमानेंट एड्रेस आगे से आगे क्या होता है प्रोसेस होते हुए चले जाते हैं राउटर पे। राउटर एक जो है इंटेलिजेंट डिवाइस होती है। Router is a intelligent device, router is an intelligent device जो डेटा पैकेट्स की स्ट्रीम चल रही है ना, तेजी से उसको कैलकुलेट करके कहाँ भेजना है कहाँ भेजना उसको भेजता चला जाता है। Logical address, physical address, data link layer address, तो ये अलग अलग लेयर पर क्या होता है फिर डेटा पैकेट आगे चला जाता है। सो आईपीएक्स और टीसीपी आईपी ये प्रोटोकॉल से जिनकी मदद से आगे भेजा जाता है। टीसीपी का मतलब होता है transmission control protocol. I am really sorry. Transport layer में एसपीएक्स, टीसीपी आईपी ये a one end to another end, और ये heart of the OSI layer model होता है। Transport layer is known as the heart of OSI model, क्योंकि ये एक एंड से दूसरे एंड पर डेटा, जैसे आपका व्हाट्सएप पर मैसेज भेजा तो मैसेज वहां पहुंच गया, तो पहुंचने के बाद जो आपको डबल टिक ब्लू दिख रहे हैं ना, वो ट्रांसपोर्ट लेयर के कारण। क्यों? एक्नॉलेजमेंट भी मिला आपको कि वहां पे डेटा पहुंच चुका है, वो डबल टिक आ गया। Got my point. TCP और यूडीपी भी ऐसे ही काम करते हैं। TCP UDP one end to another end काम करते हैं। ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल में एक सेंडर है और ये रिसीवर है। रिसीवर के पास डेटा पैकेट पहुंचेगा तो इसको एक्नॉलेजमेंट भी मिलेगा, एसी के एक्नॉलेजमेंट। बट जो यूजर डेटाग्राम प्रोटोकॉल है और एक हो गया टीसीपी ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल, इसमें तो एक्नॉलेजमेंट मिलेगा, लेकिन यूजर डेटाग्राम प्रोटोकॉल में सिंपली डेटा सेंड हो जाएगा, लेकिन सेंडर के पास एक्नॉलेजमेंट उसको पता नहीं चलेगा पहुंचा या नहीं पहुंचा। जैसे जैसे बचपन में हम लोग पोस्ट कार्ड देखते थे ना, पोस्ट कार्ड हमें पता नहीं होता था कि क्या पोस्ट कार्ड पहुंचा या नहीं पहुंचा, लेकिन स्पीड पोस्ट को हम लोग ट्रैक कर सकते हैं उसी प्रकार से कुछ। सभी लोग लाइक और शेयर कर देंगे यार एक बार। तो ट्रांसपोर्ट लेयर में आपको I think सारी बात समझ में आ गई है। सेशन लेयर में पर्टिकुलरली रेस्पॉन्सिबल होता है एस्टेब्लिशिंग द कनेक्शन, है ना, और यहाँ पर आरपीसी, पीपीटीपी, एससीपी, एसडीपी, इतने डिटेल में नहीं आएंगी चीजें। तो ये ये फुल डुप्लेक्स, हाफ डुप्लेक्स जो डेडिकेटेड एक सेशन बन जाता है वो है आपका सेशन लेयर। प्रेजेंटेशन लेयर में जितना भी एनक्रिप्शन होता है कोडेड फॉर्मेट में भेजा जाता है ताकि कोई सिस्टम को हैक ना कर सके। ये ASCII code, American standard coded for information interchange, ASCII जो कोड है ये सेवन बिट से एट बिट के होते हैं। और ऐप और एक यूनिकोड होता है, एक है यूनिकोड जो कि दो बाइट का होता है। दो बाइट के इस कोड में दुनिया की किसी भी भाषा के जो कैरेक्टर्स है वो आ सकते हैं। इसमें तो केवल इंग्लिश के कुछ कैरेक्टर आ पाते हैं, ए बी सी डी वाले।
एब्स्डिक, ये भी क्या है, कोडिंग करके, जैसे ए है, बी है, ये सिंबल हैश है, इसका अपना एक नंबर होता है जो देखो जैसे ए है 54, बी 55 ऐसे। तो ये नंबर कंप्यूटर तो ए बी को थोड़ी पहचानता है, एक्चुअल में कंप्यूटर के लिए एक नंबर दिया हुआ है 54, बी के लिए 55, ऐसे 56, इस प्रकार से। तो और फिर एनक्रिप्शन होता है सब चीज़ों का, एनक्रिप्शन प्रेजेंटेशन लेयर पे होता है और एप्लीकेशन लेयर सबसे टॉप की लेयर होती है। ये पूरा का पूरा जो कम्युनिकेशन प्रोसेस है उस पर काम करती है, जिसमें जैसे हमारे वेब वेबसाइट से जो वेब पेज आएगा उठकर, वो हाइपरटेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल के कारण आएगा। दो कंप्यूटर के बीच में, सर्वर और कंप्यूटर के बीच में जो फाइल ट्रांसफर होगी, अपलोड डाउनलोड, वो एफटीपी के कारण। Telnet, SMTP, simple mail transfer protocol, domain name system use protocol of this layer, it is also called desktop layer. Session layer, presentation layer, application layer are also known as upper layer. ये ऊपर ऊपर की अपर लेयर होती हैं और जितनी भी इंपॉर्टेंट प्रोटोकॉल्स हैं जो यूजर की सर्विसेज प्रदान करती हैं वो सभी एप्लीकेशन लेयर हैं। गुड मॉर्निंग राहुल शुक्ला, शिवानी, ममता, नमस्ते बेटा, गुड मॉर्निंग। यस, आज की क्लास पूरी तरह से वो टॉपिक जो बचे हुए थे उनको मैं क्विकली रिवाइज कर रहा हूँ और ये कंप्यूटर की आखिरी क्लास होगी। टीसीपी आईपी मॉडल में इन सबको ही समराइज कर दिया गया। तो नेटवर्क लेयर और सॉरी डेटा लिंक लेयर और फिजिकल लेयर नीचे वाली, उनको यहाँ मर्ज कर दिया गया। इंटरनेट लेयर तो थर्ड थी, फोर्थ वाली ये थी, तो इनको तो सेपरेट रखा। और एप्लीकेशन लेयर पर सारी की सारी जो ऊपर की तीन है, telnet, telecommunication network, telnet, remotely किसी भी कंप्यूटर को एक्सेस करने के लिए टेलनेट, टेलनेट का यूज किया जाता है। डी एच सी पी, आप में से कई लोगों ने इस सॉफ्टवेयर का नाम सुना होगा, एनी डेस्क। एनी डेस्क की मदद से, जैसे मान लीजिए आप लैपटॉप पे मेरा ये वीडियो देख रहे हैं और आप मुझे एनी डेस्क का पासवर्ड देंगे और मैं मेरे लैपटॉप से आपका एनी डेस्क का पासवर्ड एक्सेस करूंगा, तो मैं यहाँ से बैठे हुए आपके कंप्यूटर को, जैसे आप माउस चलाते हैं, यहाँ से बैठे बैठे चला सकता हूँ। ये क्या हो रहा है? Dynamic host control protocol. Remotely क्या हो रहा है, चीज़ों को मैं कंट्रोल कर रहा हूँ कहीं और से आपके कंप्यूटर में। टेलनेट भी कुछ ऐसा ही है, file transfer protocol, S M T P, H T T P. तो ये जो dynamic host control protocol, simple network management protocol. कई बार तो क्या हो रहा है, हमने है ना ऐसा सिस्टम बना दिया आजकल कि यदि नेटवर्क में कोई दिक्कत आ रही है, नेटवर्क में कोई दिक्कत आ रही है तो सिंपल नेटवर्क मैनेजमेंट प्रोटोकॉल जो है वो ऑटोमेटिकली नेटवर्क में जो दिक्कत आ रही है उसको ऑटोनोमस प्रोसेस से ट्रबल शूट कर देगा स्वतः ही। तो ये है simple network management protocol. User datagram protocol और ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल, ये मैंने कई बार बता दिया आपको कि ये ट्रांसपोर्ट लेयर की प्रोटोकॉल है जिसमें जो एक्नॉलेजमेंट सेंडर को नहीं जाता है वो यूजर डेटाग्राम प्रोटोकॉल है, यूजर है ये।
यूज डेटाग्राम नहीं, यूजर डेटाग्राम प्रोटोकॉल है, और ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल, राइट। चलिए डेटा ट्रांसमिशन यार ये फुल डुप्लेक्स हाफ डुप्लेक्स पूरा पढ़ा चुका हूँ, गाइडेड अनगाइडेड मीडियम पढ़ा चुका हूँ, हब स्विच राउटर ब्रिजेस और ये ये सब मैं पढ़ा चुका हूँ यार, है ना, ये सब पढ़ा चुका हूँ, एक बार देख लेना, सारी चीज़ें कई कई बार बता दी हैं। गेटवेज और राउटर में क्या अंतर होता है, दो डिफरेंट प्रकार के यदि नेटवर्क हैं जिनकी टेक, जो दो अलग अलग टेक्नोलॉजी पे काम कर रहे, दो अलग अलग नेटवर्क जो डिफरेंट तरह के हैं, उनके बीच में डेटा पैकेट को भेजा जाता है तो गेटवे से राउटिंग की जाती है। Otherwise same type of network है तो उस केस में राउटर्स का प्रयोग किया जाता है। पंकज गुड मॉर्निंग भाई, good morning everyone, good morning Gayanti, good morning, Rajat good morning. ठीक है, फायरवॉल हमारे सिस्टम में सिक्योरिटी। अच्छा फायरवॉल क्या है? Firewall can be a hardware, firewall can be a software. ठीक है, फायरवॉल एक हार्डवेयर भी हो सकता है, सॉफ्टवेयर भी हो सकता है, है ना। यहां तक समझ में आ गई बात? It can be hardware as well as it can be a software, yes, है ना, ये सब पढ़ा दिया है। हाँ, तो ये रिपीटर्स क्या है? जो डेटा बिट मिस हो जाती है उसको रिपीट करना, उस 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 वाले बिट को वापस रीजनरेट करना, वो रिपीटर का काम। ब्रिज क्या कर रहा है? लोकल नेटवर्क के अंदर यदि देखो राउटर तो इंटरनेट पर, ब्रिजेस लोकल नेटवर्क में डेटा बिट्स को स्विच करने के लिए ये ब्रिज एक राउटर की तरह काम करता है लोकल नेटवर्क, ठीक है ना। चलिए, ये हो गया इंटरनेट। आर्पानेट पहला ऐसा कंप्यूटर था, advance research project agency network की सब पढ़ा चुका हूँ। वेब सर्वर, वेब पेजेस, है ना, वेब सर्वर से जो डेटा आता है वो एचटीटीपी के रूप में, हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल के रूप में आता है। और वेब पेज, ये यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर जो होता है यूआरएल, उसमें हम लोग वेब पेज का लिंक डालते हैं, उस लिंक का अपना डोमेन नेम होता है और वो डोमेन नेम जो है उससे क्या होता है, हमारा आईपी एड्रेस मिलता है वेबसाइट का, और वेबसाइट का आईपी एड्रेस मिल जाता है तो हमारा कंप्यूटर अपने आप से उसको सर्च करना स्टार्ट कर देता है। ठीक है, तो ये सारी बातें हो गई। Web browser, home page, hyper text transfer protocol, internet host, IP address, IPv6, IPv4, ये सब पढ़ा दिया है। यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर और अलग अलग प्रकार की जो डॉट कॉम कमर्शियल होता है, डॉट नेट नेटवर्क ओरिएंटेड होता है, डॉट नेट भी और वेबसाइट होती है ना जिनके पीछे डोमेन नेम लगता है। Dot O R G non profit organisation होती है, डॉट ई डी यू एजुकेशन वाली होती है, डॉट जी ओ वी जो गवर्नमेंट की जो ऑफिशियल वेबसाइट है, डॉट एम आई एल ये मिलिट्री के, डॉट एन आई टी इंटरनेशनल जो ट्रेटीज जो संधियां हैं उनके लिए। तो ये डोमेन नेम क्या होता है, किसी का भी डोमेन नेम हमेशा यूनिक होता है, है ना। जैसे फॉर एग्जांपल मैंने बताया था आपको W W W dot Adda two four seven dot com, तो अड्डा टू फोर सेवन क्या है, it is a domain name. Domain name, uploading, downloading, carbon copy, blind copy, ये सब बता दिया था।
ये क्वेश्चंस मैं ऑलरेडी करवा चुका हूं। हाँ, विंडो एक्सप्लोरर क्या है? विंडो एक्स, देखो यहाँ पर not a internet web browser, तो इंटरनेट वेब ब्राउजर क्या नहीं है, रूबी क्योंकि एक प्रोग्रामिंग भाषा है। Internet is a system of, internet किस प्रकार का सिस्टम है? Internet is a system of computer network, computer network का सिस्टम है। और विंडो एक्सप्लोरर क्या है? What is window explorer? तो ये एक फाइल मैनेजर है। Window explorer is a type of file manager. जब भी आप विंडो की, आप विंडो की, विंडो की प्लस आप ई प्रेस करते हैं तो आप लोगों का जो my computer है वो खुल जाता है। My computer पता है ना आपको, my computer जिसमें सी ड्राइव डी ड्राइव आ जाती है ये, तो वो फाइल मैनेजर है एक तरह का। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, विंडो एक्सप्लोरर क्या है, है ना, ठीक है। चलिए, तो ये क्वेश्चन हो गया आपका। कंप्यूटर नेटवर्क पे हमने हमने बात कर ली थी। विंट सर्फ और बॉब कान वो हैं जो फादर ऑफ कंप्यूटर हैं, राइट। सेंडर, रिसीवर, कम्युनिकेशन, एक कम्युनिकेशन चैनल होता है जहां पर डेटा को सेंड किया जाता है। रिसीविंग इक्विपमेंट, रिसीवर होता है, एक सेंडर होता है, ठीक है। तो ये सारी बातें शायद हमने कर ली हैं, ये कॉमन चीज़ें भी हैं ज़्यादा। और लैन, मैन, वैन, एक और देख लेते हैं। एक होता है वायरलेस लोकल एरिया नेटवर्क, जैसे आप लोग जो वाईफाई वगैरह लगाते हैं तो शॉर्ट डिस्टेंस के लिए जो वाईफाई वाला प्रोसेस है वो ये है। लोकल एरिया वायरलेस नेटवर्क भी होता है, वायरलेस लोकल एरिया नेटवर्क एक ही बात है। हाँ, लेकिन स्टोरेज एरिया नेटवर्क क्या होता है? एक कंप्यूटर होता है, हम लोग अलग अलग, जैसे आपको मैंने एक चीज पढ़ाई थी ना, डम टर्मिनल, याद आ रहा है? डम्ब टर्मिनल, डम्ब टर्मिनल क्या होता है? डम टर्मिनल कि मेन सर्वर तो ये है, इससे अलग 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 जो है फाइलें अटैच नहीं, ये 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 ये, तो ये डम टर्मिनल है। तो स्टोरेज एरिया नेटवर्क में क्या होता है, एक मेन सर्वर या एक मेन कंप्यूटर होता है जहां पर सारी की सारी फाइलें आप स्टोर कर सकते हैं। तो S N is high speed special purpose network, it supports data storage. Mainly आपके, आपको है ना डेटा स्टोरेज की फैसिलिटी, फास्ट रिट्रीवल, वहां से फास्ट एक्सेस कर पाएंगे, डेटा माइनिंग कर पाएंगे, डेटा को सेव कर पाएंगे। So multiple disk array data migration from one storage device to another uses fibre channel interconnection technology. तो स्टोरेज एरिया नेटवर्क ये कहलाता है। It is what? It is the storage area network. क्यों नहीं उसमें ले लो, मैं भूल गया, है ना। तो campus area network is the computer network of interconnected local area network. Campus area network में पर्टिकुलर एक जो कॉलेज होता है वो कैंपस एरिया नेटवर्क है। पैन पर्सनल एरिया नेटवर्क होता है आसपास के लिए। वायरलेस पर्सनल नेटवर्क में हम लोग वायरलेसली कनेक्टेड हो जाते हैं। ये हो गया network architecture, peer to peer है, और क्लाइंट सर्वर जो सर्विसेज दे रहा है, ठीक है।
प्रोटोकॉल, ईथरनेट, प्रोटोकॉल क्या होता है? सेट ऑफ रूल्स होते हैं, एक गाइडलाइंस होती है जैसे एच टी टी पी वगैरह सब, और डेटा को एक्सचेंज करने के एक नियम होते हैं, क्योंकि ये चीजें हार्डवेयर पर चल रही हैं और हार्डवेयर उन डेटा बिट्स को प्रोसेस करता हुआ चलता है। तो ये जो होती है प्रोटोकॉल्स कहलाती है, इंटरनेट, इंट्रानेट, एक्स्ट्रानेट, ये सब ऐसे ही काम करता है, ठीक है। एक बार शेयर कर देंगे सब लोग, भाई सब लोग शेयर कर दीजिए दोस्तों में। Ethernet is most widely used LAN technology. Ethernet क्या होता है? ये एक वायर लाइन ही होता है। और I triple E, I triple E की फुल फॉर्म क्या है? I triple E, institute of electrical and electronic equipment. I triple E की फुल फॉर्म क्या है? Institute of electronic, electronic and electrical, electrical equipment, equipment. ये आई ट्रिपल ई संस्था है ना, नियम स्थापित करती है, है ना। 802.3 ईथरनेट का मतलब है कि दो कंप्यूटर को जोड़ने के लिए जो वायरलाइन से कनेक्ट कर रहे हैं हम लोग, किसी भी प्रकार के, जैसे आर जे फोर्टी फाइव कनेक्टर की केबल से हम लोग कनेक्ट करते हैं, तो वो, वो एक स्टैंडर्ड है 802.3। वैसे ही जब वायरलेस वाईफाई को कनेक्ट करते हैं ना हम लोग, 802.11 ये स्टैंडर्ड है किसका? I triple E का। तो ये जो I triple E है, जो भी हार्डवेयर होते हैं ना भाई, सारे हार्डवेयर ऐसे ही थोड़ी कम्युनिकेशन कर रहे हैं, उनके लिए कॉमन फ्रिक्वेंसी, कॉमन हार्डवेयर जो सेम फ्रिक्वेंसी पे काम करेंगे तभी तो उन दोनों के बीच में ट्यूनिंग होगी। तो सेम फ्रिक्वेंसी करनी पड़ती है और उसके लिए जब हार्डवेयर बनाया जाता है तो अकॉर्डिंगली उसको डिजाइन किया जाता है प्रिडिक्शन के साथ, ठीक है ना। तो वो जो है वो क्या कहलाता है, उसको सिमिलर फ्रिक्वेंसी पर लाना पड़ता है। इसलिए एक स्टैंडर्ड, एक मानक होता है सभी डिवाइसेस का, तभी वो आपस में कनेक्ट हो पाते हैं, ठीक है। यहां पर टोकन रिंग जो है, टोकन रिंग जो है किसका एग्जाम्पल है? जो हमारा, हमारा जो रिंग टोपोलॉजी होता है, रिंग टोपोलॉजी, रिंग का मतलब एक कंप्यूटर कनेक्टेड है, फिर एक रिंग, रिंग टोपोलॉजी का मतलब रिंग में एक सर्किल में यदि ऐसे है तो ये रिंग टोपोलॉजी कहलाएगा। तो I triple E eight zero two point five और टोकन रिंग का जो स्टैंडर्ड है I triple E eight zero five है। ईथरनेट का जो स्टैंडर्ड है 802.3 है और 802.11, ये याद रखना है ना। आ, एक, एक, एक टॉपिक और करवा देता हूं, फाइबर डिस्ट्रीब्यूटेड डेटा इंटरफेस क्या होता है? एफडीडीआई, मतलब ऑप्टिकल फाइबर पर जब जो डेटा जाएगा तो वो क्या कहलाएगा? फाइबर डिस्ट्रीब्यूटेड डेटा इंटरफेस कहलाएगा, फाइबर ऑप्टिक्स वाली लाइन पे।
है ना। फाइबर ऑप्टिक्स जो है हमारे गाइडेड मीडियम में सबसे तेज चलने वाला मीडियम। अच्छा, फिजिकल टोपोलॉजी मैं पूरी करवा चुका था, topology, bus topology, star topology, है ना, ये सब मैं करवा चुका हूं। तो I don't think dual ring topology, ring topology में टोकन रिंग इसी में होते हैं और एडजेसेंट नोड को डेटा पैकेट आगे जाता है, फिर वहां से आगे जाता है, फिर आगे जाता है, एक सर्कल हो जाता है। एक कंप्यूटर काम करना बंद कर देगा, वो प्रॉपरली काम नहीं कर रहा, तो आगे वाले सभी कंप्यूटर पे उसका इंपैक्ट होगा, मतलब डेटा बिट आगे नहीं जा पाती है। तो इसीलिए क्या है, टोकन रिंग में आगे के कंप्यूटर के लिए एक टोकन होता है। ये मान लीजिए ये कंप्यूटर काम नहीं कर रहा है तो आगे वाले कंप्यूटर पर डेटा नहीं जा पाएगा। मान लीजिए वायर लाइन में ब्रेक हो गया तो भी नहीं जा पाएगा। और टोकन रिंग में का इसमें प्रयोग किया जाता है। <clears throat> देखिए, जब भी नेटवर्क पर बात करते हैं तो जो प्रोटोकॉल्स हैं, प्रोटोकॉल्स प्रोटोकॉल्स में एक प्रोटोकॉल है आईपी, आईपी एड्रेस, आईपी एड्रेसेस। तो आईपी एड्रेसेस बेसिकली क्या है, हमने जो आईपी एड्रेसेस है वो दो प्रकार की, ये बात मैंने कई बार बताई आपको, आईपी, आईपी वर्जन फोर और IP version six. IP version four जो है अब इसको न चला के ये चल रहा है, ये 128 बिट का होता है जबकि ये 32 बिट का होता है। आज की तारीख में आईपी वर्जन फोर इसलिए हटा दिया गया क्योंकि डिवाइसेस कई गुना बढ़ गई हैं और ये एड्रेस जो है नाकाफी है हमारी दुनिया भर के डिवाइसेस को हैंडल करने के लिए। तो यहाँ पर ये जो आईपी वर्जन फोर है उसके लिए हमने ना आईपी एड्रेसेस को क्लासेस में बांट दिया। तो ये क्लासेस कौन सी हैं? Class A, class B, class C, class D और क्लास ई। तो हम लोग जो आईपी एड्रेस लिखते हैं ना वो याद रखना, जीरो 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 ये डॉट है से लेकर के one one two seven dot one two seven dot one two seven dot one two seven, ये, ये है ए क्लास का आईपी एड्रेस, ठीक है। मतलब जीरो से एक सौ सत्ताईस तक ए क्लास है। उसके बाद में one twenty eight dot zero dot zero dot zero से लेकर के और फिर जो पहली जो ए क्लास है, मेरे जो न्यूमेरिकल क्वेश्चन है वो रुद्र सर कंप्यूटर, उसकी जो थ्योरी क्लास है, उसकी जो पाँचवीं सातवीं क्लास होगी जो डेढ़ दो दो घंटे की है, उसमें से किसी एक में मैंने बाइनरी से डेसिमल, डेसिमल से बाइनरी वो सब करवाया, ठीक है। हम्म one twenty eight dot zero dot zero से लेके one ninety two dot two fifty five, two fifty five dot two fifty five dot two fifty five, ये हो जाएगा। ये हो गया बी। बी क्लास के बाद one ninety two dot zero dot zero dot zero से लेकर के, मतलब कुल मिला के मैं आपको फाइनली बहुत अच्छी चीज़ बता दूंगा, आपको समझ में आ जाएगा। अभी जब मैं इसको कंक्लूड करूंगा तो आपको याद भी हो जाएगा, don't worry, याद हो जाएगा सब कुछ, ठीक है। हम्म यहाँ पर आ जाएगा two twenty three dot two fifty five dot two fifty five dot two fifty five. उसके बाद में जो डी क्लास है वो है two twenty four two zero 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 से लेकर के two thirty nine dot two fifty five dot two fifty five dot two fifty five. और जो ई क्लास है वो होता है, ई क्लास जो है two four zero dot zero dot zero dot zero two, two fifty five dot two fifty five dot two fifty five dot two fifty five. ये वो क्लास बता दी है मैंने, ये सभी क्लासेस हो गई। तो ए क्लास का जो रेंज होता है वो जीरो से वन ट्वेंटी सेवन तक होता है। देखो ये बेसिकली है ना, जीरो से जो दो सौ पचपन आ रहा है ना, क्योंकि जीरो को भी इंक्लूड कर दिया तो ये दो की पावर आठ है एक्चुअल में, आठ बिट का, ये आठ बिट है, ये आठ बिट है, ये आठ बिट है और ये आठ बिट है। तो आप देख लीजिए आठ bit plus आठ बिट प्लस आठ बिट प्लस आठ बिट कितना हो गया, बत्तीस बिट। और मैंने क्या बोला था कि ये जो क्लास है वो आईपी एड्रेस आईपी वर्जन फोर का एग्जाम्पल है, ठीक है। तो हुआ ये कि दो की पावर जो आठ है, दो की पावर जो आठ है वो जीरो को इंक्लूड कर देंगे, दो की पावर आठ कितना होता है टू फिफ्टी सिक्स, तो यदि जीरो भी इंक्लूडेड है तो हो गया ना टोटल टू फिफ्टी सिक्स। तो जीरो से लेकर एक सौ सत्ताईस, जीरो से लेकर जो एक सौ सत्ताईस है ये ए क्लास है। फिर इसके बाद में है ना ये ये जीरो से लेकर दो सौ पचपन तक जाएगा। तो पहली क्लास कहाँ से कहाँ तक है, जीरो से एक सौ सत्ताईस ए क्लास। बी क्लास कहाँ है, one twenty eight to one ninety two. C class कहाँ पर है, वन नाइन्टी टू से लेकर टू ट्वेंटी फोर, फिर टू ट्वेंटी थ्री, सॉरी टू twenty three वहाँ तक जाएगा।
एक बार एक मिनट एक मिनट एक मिनट प्यारे बच्चों, मैं भी थका हुआ होता हूँ तो मैं इसको सुधर देता, सुधार देता हूँ। हाँ एक बार सुधार देता हूँ, राइटिंग भी साफ नहीं आ रही थी। लो 128 से लेकर के 191 तक ये रहा, 191, 192 से लेकर के 223 और 224 से लेकर के 239 और 240 से लेकर के 255, इनको रिजर्व किया हुआ है ई क्लास को रिसर्च पर्पस के लिए रिजर्व किया हुआ है। सो गुड मॉर्निंग एवरीवन, ये है वो आईपी एड्रेसेस की पांच क्लासेस जिसके अंदर सब डिवाइड किया गया है। समझ में आया? शायद कुछ को समझ में नहीं आया होगा, लेकिन फिर भी आपको समझ में आ गया होगा कि ये क्लासेस ऐसे सब डिवाइडेड है, A class, B class, C class, D class और ई क्लास। और इसके अनुसार क्या है, जो सर्व, सर्वर, जो सर्वर्स वगैरह होते हैं ना, वेबसाइट वगैरह के सर्वर्स, वो यहाँ पर होते हैं। जैसे adda247 का जो वेबसाइट है वो इस रेंज में होता है। हमारा पर्सनल जो कंप्यूटर है उसका आईपी एड्रेस यहाँ पर सी क्लास में होगा, ठीक है, पर्सनल कंप्यूटर का। तो लेकिन ये नाकाफी पड़ रहा था, तो फिर जो है 128 बिट वाला लेकर आए। तो इस तरह से पूरा प्रोसेस होता है। टोपोलॉजी मैंने पूरा पढ़ा दिया। Topology is a way to connect computers, आपस में कनेक्ट करने का प्रोसेस, ये टोपोलॉजी कहलाता है। सभी को समझ में आ रहा है सारी बात? यस, एक बार कंफर्म कर दीजिए और लाइक और शेयर कर देना सभी लोग। सभी लोग एक बार लाइक और शेयर कर दीजिएगा प्लीज, लाइक और शेयर कर दीजिएगा प्लीज एक बार, है ना। सभी लोग लाइक और शेयर कर दीजिएगा। पीडीएफ ऑलरेडी दे दिया इसका। सतीश किरार जी, आप एक बार फाइल सेक्शन में जाइए मेरे टेलीग्राम चैनल पर, आज से पाँच सात दस दिन पहले दे दिया था, आज से पाँच सात दस दिन पहले दे दिया था, ठीक है ना। हाँ ठीक है, is it clear? Mesh topology, तो routing, hub, bridges, topologies, full mesh, mesh topology हो गया। चलिए आगे चले। हाइब्रिड, देखो ये टोपोलॉजीज वाला पूरा सेगमेंट मैं ऑलरेडी करवा चुका हूँ। नंबर सिस्टम बहुत अच्छे से करवाया मैंने, अभी रिसेंटली भी आपको रिवाइज करवा दिया था। बूलियन अलजेब्रा पूरा करवा दिया है। बूलियन अलजेब्रा में I don't think आपको कोई दिक्कत आएगी, है ना। कंप्यूटर लैंग्वेजेस, ये वाला पार्ट एक नहीं हुआ था, इस पर बात कर लेते हैं। कंप्यूटर लैंग्वेजेस वाला पार्ट एक नहीं हुआ था, इसको एक बार रिवाइज कर लेते हैं। Different kind of languages has been developed to perform. शुरुआत में सबसे पहले बाइनरी लैंग्वेजेस आई जिनको मशीन लैंग्वेज कहा गया, क्योंकि उस समय पर पंच कार्ड थे, इनपुट भी जीरो वन जीरो वन के फॉर्म में जाया करता था, तो कंप्यूटर लैंग्वेज में मशीन भाषा आई पहले, जो फर्स्ट जनरेशन भाषा थी। उसके बाद असेंबली भाषा आई जो सेकंड जनरेशन भाषा थी, जिसके अंदर न्यूमोनिक्स एक पर्टिकुलर बाइनरी कोड है उसको हमने एक नाम दे दिया, जैसे ऐड, सब, सब्सट्रैक्शन वगैरह, तो ये न्यूमोनिक्स है। तो जो ये असेंबली भाषा है और जो मशीन लैंग्वेज है वो लो लेवल लैंग्वेज होती है। It is a programming language that deal with the computers hardware. तो अल्टीमेटली होता क्या है ना, हमारे कंप्यूटर में जो हाई लेवल लैंग्वेज है उनको लो लेवल लैंग्वेजेस में तब्दील करना पड़ता है। देखो रिवीजन कैसे करोगे ये तो आपके ऊपर है। अब आपको कॉन्सेप्ट समझ में ही नहीं आ रहा है तो आप कितना भी किताबें खोल लोगे नहीं समझ में आएगा। तो वो कौन सा टॉपिक है क्या है वो डिपेंड करता है। फिर फिर होता क्या है कि लगातार अब एकदम एकदम अंत समय पर आप सोचोगे सब पढ़ लो तो नहीं पढ़ पाओगे। तो अभी जो आपके पास रिवीजन का है पॉइंट वो पढ़िए, और आप सोच रहे हो यूट्यूब से भी कर लेंगे और इससे भी कर लेंगे, नहीं हो पाएगा, बहुत समय कम है अभी। तो इसीलिए क्या है, आ, जो चीज़ें आती है ना आपको, अब वो समय है कि आप कुछ नया मत पढ़िए। My suggestion to you is कि अब जो आती है वो नया मत पढ़िए। बेटा कंप्यूटर की मैं हिंदी में नहीं प्रोवाइड कर पाऊंगा क्योंकि कंप्यूटर तो सारी चीज़ इंग्लिश में ही चलती है। Low level language, it is a programming language that deals with the computer's hardware. Low level language सीधा कंप्यूटर के हार्डवेयर पे काम करता है। मशीन भाषा के क्या फायदे थे कि मशीन भाषा सीधा मशीन पर है, कन्वर्जन की आवश्यकता ही नहीं होगी, क्योंकि जो लैंग्वेज ट्रांसलेटर है, असेंबलर, कंपाइलर, इंटरप्रेटर, जो कि एक सिस्टम सॉफ्टवेयर भी है, मैंने आपको बोला था, क्योंकि वो हार्डवेयर पर कंट्रोल कर रहे हैं, तो हमको लैंग्वेज ट्रांसलेटर की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। सीधा सीधा बाइनरी बिट जो है वो प्रोसेसर में जाएगी, क्योंकि हम लोग बाइनरी के फॉर्म में जीरो वन के फॉर्म में पंच कार्ड से इनपुट कर रहे हैं। Punch card on off on off ऐसे करते थे पहले, बहुत पहले। तो ये प्रोग्राम होते तो फास्ट थे, ट्रांसलेशन प्रोग्राम की आवश्यकता नहीं होती थी, लेकिन इनको प्रोग्राम को डिफिकल्ट करना, इनकी कोड्स को याद रखना, डिबग करना इश्यू को, वो इतना आसान नहीं था। तो ये हो गया मशीन लैंग्वेज के बारे में। मेरी बात समझ रहे हैं ना आप? मतलब जो मैं आपको ये जो जवाब देता हूँ, आप लोग मुझसे कुछ प्रश्न पूछते हैं, मेरी बातों को समझ तो रहे ना आप, क्योंकि मैं वही, क्योंकि इतने समय से मैं पढ़ा रहा हूँ, मुझे पता है क्या जवाब देना है और आपको कैसे करना है। आपका ये लास्ट फेज है, एग्जाम आ गया। आप में से जिसने भी वो मेरा एग्जाम हैंडलिंग वाला सेशन नहीं देखा, एक बार देख लेना यार, कल आया था, लगभग आठ दस हज़ार के करीब चला गया होगा वीडियो, और जब तक एग्जाम होगा ना कई लोग देख लेंगे। आप लोग उस वीडियो को शेयर भी कर देना अपने दोस्तों के साथ। सो असेंबली लैंग्वेज क्या है? A combination of letters and numbers form the assembly language.
And a translator program is required to translate to the machine language. एक ट्रांसलेटर प्रोग्राम जो है वो मशीन भाषा को, मतलब हमारा जो हाई लेवल लैंग्वेज है, translator program high level language को लो लेवल लैंग्वेज में तब्दील करता है। तो इसके लिए भी हमें क्या होता है, इसके लिए भी हमें जैसे फॉर एग्जांपल जावा है, for example C plus plus है, तो इनके जो कंपाइलर्स होते हैं ना वो भी किसमें बने होते हैं, सी प्रोग्रामिंग भाषा है ना। और ये असेंबली लैंग्वेज जो होती है कंपैरेटिवली ईजियर टू अंडरस्टैंड होती है, ह्यूमन रीडेबल होती है। जीरो वन जीरो वन में तो हम लोग याद कर नहीं पाएंगे, है ना, ठीक है। हम लोग एरर को करेक्ट कर सकते हैं। डिसएडवांटेज क्या है, इट इज मशीन डिपेंडेंट, ये machine it is machine dependent program written in the computer not run. कई ऐसे जैसे जावा है, ये तो जावा तो मशीन इंडिपेंडेंट है, इसका यही फीचर सबसे शानदार है। Java is a machine independent language, तो यहाँ पर दिक्कत नहीं आती। लेकिन कुछ भाषा जो है ना वो मशीन डिपेंडेंट होती है, तो इसलिए एक मशीन पर तो रन करेगी, दूसरे पर नहीं करेगी। और कोड को लिखना अभी भी असेंबली लैंग्वेज के कोड को लिखना टफ था, लेकिन जैसे हाई लेवल लैंग्वेज आएंगी कोड्स को लिखना बहुत आसान था, ह्यूमन रीडेबल फॉर्म में कोड को लिखना लिख सकते थे। तो high level language is a programming language that enables programmer कि वो इंडिपेंडेंटली बहुत अच्छे से कोड लिख सकते थे। और यहाँ पर जो है ना, जिस प्रकार से हम लोग डे टू डे भाषा बोलते हैं ना इंग्लिश, उसी लेवल पर डे टू डे जो भाषा बोलते हैं उसी लेवल से हम लोग कोडिंग कर रहे होते थे। तो यहाँ पर आपको बहुत सारी प्रोग्रामिंग भाषा बताई गई है, basics, beginners, all purpose symbolic instruction code, यहाँ पर नाम याद रखना जॉन कैमनी और थॉमस कुड्स 1963 यहाँ पर बेसिक बनाई गई है। और अपने आप में स्टूडेंट के द्वारा राइट सिंपल कंप्यूटर प्रोग्राम लिखा गया था। एल्गोल एल्गोरिथमिक लैंग्वेज ये लिखा है, ये फर्स्ट साइंटिफिक लैंग्वेज थी एल्गोल, साइंटिफिक कंप्यूटेशन के लिए। और एक आता है आपका लिस्प, वो artificial intelligence based. Fortran, Fortran, Fortran जो ये फर्स्ट मैथमेटिकल भाषा है, साइंटिफिक कंप्यूटेशन एल्गोरिथमिक लैंग्वेज करती थी। प्रोलॉग जो है, प्रोलॉग पहली आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एप्लीकेशन के लिए यूज होने वाली। उसके बाद आज की तारीख में लिस्प का प्रयोग किया जाता है, पहले प्रोलॉग का प्रयोग किया जाता था भाषा में। एल्गोरिथमिक लैंग्वेज ये साइंटिफिक कंप्यूटेशन के लिए, फोर्ट्रान मैथमेटिकल कंप्यूटेशन के लिए, न्यूमेरिक कंप्यूटेशन के लिए, साइंटिफिक के लिए फोर्ट्रान, ये पहली भाषा थी mathematical compute language. COBOL common business oriented language, ये पहली भाषा जो बिजनेस ओरिएंटेड है। सी जो है वो तो जनरल पर्पस, और ये सी सब सभी भाषाओं का आधार मान लिया गया था जो सी के बाद आई थी, क्योंकि सी की मदद से दूसरे दूसरी जो भाषाएं बनी है ना वो सी के कंपाइलर से बनी है। C plus plus is an object oriented programming language and incorporate all the features by C. तो सी प्लस प्लस में केवल क्या हो गया था, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज वाला पार्ट आ गया था, और जो है ना उप वाला पार्ट, जबकि जो सी भाषा है वो प्रोसीजरल ओरिएंटेड लैंग्वेज है। C is a procedural oriented language. Good morning बेटा, good morning, good morning everyone. Is it clear to you? यहां तक सारी बातें क्लियर हो गई। तो ये है हाई लेवल लैंग्वेज, ठीक है, these are the high level language. Advantages क्या है? It is independent machine and can run on any computer. यहां पर क्या हो गया कि मशीन इंडिपेंडेंट होती जा रही थी, जैसे जैसे प्रोग्रामिंग भाषाएं आगे बढ़ती जा रही है ना, वो मशीन इंडिपेंडेंट होती जा रही है। क्यों? क्योंकि क्योंकि क्या हो रहा है कि उनका जो उनका उनको जो कंपाइल किया जा रहा है वो वो पूरी तरह से क्या हो रहा है, मशीन इंडिपेंडेंट है। तो आगे आने वाली भाषा मशीन इंडिपेंडेंट है। ट्रांसलेट करने में जो लैंग्वेज ट्रांसलेटर है उनको जरूर समय लगता है, assembler, compiler, interpreter, otherwise otherwise there is no issue. So object oriented programming language आज की तारीख की सबसे बड़ी डिमांडिंग प्रोग्रामिंग भाषा है, जो कि software programming model build around the objects, class and object. मतलब हम लोग एक क्लास की मदद से अलग अलग ऑब्जेक्ट्स को बना सकते हैं। तो मैं बार बार है ना, मान लो हमको बार बार किसी चीज को कॉल करना है तो बार बार कोड लिखने की आवश्यकता नहीं हुई। एक क्लास बना दिया, उसी का रेफरेंस नीचे पास करके और उस क्लास को बार बार कॉल कर लिया जाता है, तो वो बार बार कोड नहीं लिखे जाते। तो इससे यू जो प्रोग्रामर है उसके लिए भी आसान होता है और चीज़ों में जो एरर डिबगेशन डिबगिंग है वो भी आसान हो जाती है, क्योंकि बार बार पूरे कोड को देखने की बजाय एक क्लास में दिक्कत है उसको प्रॉपरली देख ले, उसी को नीचे कॉल करते रहते हैं। तो ये होता है, ठीक है, आ, क्लास। तो object oriented programming language built around the object, the model classified data into object, describes object content and performs through the declaration of classes. तो ये आपके लिए एग्जाम में क्वेश्चन हो सकता है कि जो सिमुला है, Simula is the first object oriented programming language. The example of object oriented programming language और क्या क्या है? Java, Python, JavaScript, C plus plus, C sharp, P H P, Perl, dot net, Ruby, Visual Basic, Smalltalk, Delphi और एफिल। ये जितनी भी प्रोग्रामिंग भाषाएं हैं, C, C plus plus, Java, Ruby वगैरह सब कुछ, ये सभी जो हैं, ये सभी ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज हैं। देख लो एक बार, एक बार देख लीजिए सभी लोग। प्रोग्राम को बना बनाते टाइम कौन सी लैंग्वेज यूज करते हैं सर, प्लीज बताइए। अरे प्रोग्राम को बनाने के लिए आज एक प्रोग्रामिंग भाषा थोड़ी है, एज पर डिमांड अलग अलग प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, ठीक है।
जावा स्क्रिप्ट वगैरह इंटरनेट टेक्नोलॉजी के लिए यूज़ होता है, है ना। पाइथन आजकल बहुत ही इंपॉर्टेंट इंटरनेट टेक्नोलॉजी के लिए, जावा हो रही है इंटरनेट टेक्नोलॉजी के लिए यूज। सिक्योर मानी जाती है पाइथन बहुत ज़्यादा। डॉट नेट माइक्रोसॉफ्ट के इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए डॉट नेट है। प्री प्रोसेसर हाइपर टेक्स्ट ये इंटरनेट के लिए, तो अलग अलग है भाई। विजुअल बेसिक है ये माइक्रोसॉफ्ट का विजुअल बेसिक। जावा को मोबाइल डेस्कटॉप वेब सर्वर, क्योंकि ये ये जावा जो है मशीन इंडिपेंडेंट है तो ये इंटरनेट पर सबसे ज़्यादा यूज होने वाली है। जावा स्क्रिप्ट एचटीएमएल पेजेस के लिए और अच्छी डिजाइन और स्टाइलिंग करने के लिए। Python is a very important language, ध्यान रखना। जनरल पर्पस प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। इसको डेवलपिंग कोई भी complex scientific numerical application data analysis visualisation के लिए हम लोग पाइथन का प्रयोग करते हैं, ठीक है। तो ये प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस मैंने नहीं पढ़ाई थी, इसलिए मैं पढ़ा रहा हूं आपको। सी शार्प जो है वो जनरल पर्पस लैंग्वेज है, डिजाइन बाय माइक्रोसॉफ्ट, ये भी माइक्रोसॉफ्ट के द्वारा है। डॉट नेट, डॉट नेट भी क्या है, माइक्रोसॉफ्ट के द्वारा है। प्री प्रोसेसर, ये देखो हाइपर टेक्स्ट प्री प्रोसेसर, ये एक स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज है जो इंटरनेट के लिए, वेब एप्लीकेशंस के लिए पीएचपी का सबसे ज़्यादा प्रयोग किया जाता है। Dot net programming framework developed by Microsoft, तो माइक्रोसॉफ्ट के जो मोबाइल एप्लीकेशंस वगैरह है उसमें डॉट नेट का प्रयोग किया जाता है। Visual Basic is the approachable language with simple syntax and building type safe and तो ये विजुअल बेसिक ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड है और ये बहुत ही सिंपल लैंग्वेज है, मतलब कोडिंग बहुत आसानी से होती है, ठीक है। Is it clear? चले आगे बढ़े। तो ये मैंने आपको पूरा एक बार पढ़ाया था कि कौन कौन सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के खोजकर्ता कौन है। डेनिस रिची सी और सी प्लस प्लस के, James Gosling Java Sun Microsoft system के द्वारा, कंपनी के द्वारा बनाई गई थी। ब्रेंडन इच, ये जावा स्क्रिप्ट के जो स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज है, है ना, ये Brendan Eich. PHP hypertext pre processor PHP, Rasmus Lerdorf, Guido van Rossum, ये मैंने इसलिए फोकस करवाया था क्योंकि पाइथन आजकल बहुत ज्यादा यूज हो रही है, तो ये Guido van Rossum. Tim Berners Lee, जिनको इंटरनेट टेक्नोलॉजी का जनक माना जाता है, टिम बर्नर्स ली, तो वो और डब्ल्यू डब्ल्यू डब्ल्यू, तो Tim Berners Lee H T M L की खोज करता है। डॉट नेट के माइक्रोसॉफ्ट है, सी शार्प के, पर्ल जो भाषा उसके लैरी वॉल और युकी हीरो मात्सुमोटो, ये रूबी भाषा के खोज करता है। एक एग्जाम में फिक्स क्वेश्चन आता है, what is spooling, spooling क्या होता है? तो साइमल्टेनियस पेरिफेरल ऑपरेशन ऑनलाइन, ये स्पूलिंग वर्ड आपके एग्जाम में बहुत ज्यादा आता है। और ये ये जो आपको दे रखे हैं ना लैंग्वेज प्रोसेसर, डिबगर, डिबगर, लिंकर, लोडर और एक और लिख देता हूं operating system. These all are the type of system software. System software क्या होते हैं? जो हार्डवेयर को गवर्न करते हैं, हार्डवेयर को कंट्रोल करते हैं। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर क्या होते हैं? यूजर के एप्लीकेशन के लिए बने होते हैं। तो the language processor are what? Language processor is a software design to perform processing program code. Language processor क्या है? जो भाषा के अंदर लिए प्रोसेस करते हैं ना, जो कंपाइलर होते हैं, इंटरप्रेटर होते हैं। इंटरप्रेटर जो लाइन बाय लाइन कोड को एग्जीक्यूट करे, कंपाइलर पूरे कोड को एक साथ एग्जीक्यूट करे। डिबगर एक प्रोग्राम में से जो एरर को लोकेट करने वाला जो भाग है, डिबगिंग करना, बग मतलब कीड़ों को निकालना, मतलब एरर को निकालना। लिंकर क्या होता है कि अलग अलग जगह पर जो कोड है उसको लिंक करने का काम लिंकर का होता है, एग्जीक्यूट करने का, है ना, लिंक करना मेन फाइल में से कि भाई जो कोड है उसका पूरा का पूरा जो डेफिनेशन है वो कहाँ दिया हुआ है, उसको लिंक करना। लोडर क्या है? Loader brings all the program objects into memory which is essential to run a program. तो लोडर लोड करेगा मेन मेमोरी में। और स्पूलिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट, ये बहुत ज्यादा पूछा जाता है। So spooling is a process in which data is temporary held to be used and executed by the device. जैसे दो डिवाइस हैं और एक डिवाइस, मान लो ये प्रिंटर है और ये कंप्यूटर है, मैं पूछूंगा किसकी स्पीड तेज होगी? आप बोलेंगे सर ऑब्वियसली कंप्यूटर की, प्रिंटर तो स्लो होते हैं। और जब ये स्लो होते हैं तो इन दोनों के बीच में कम्युनिकेशन फास्ट नहीं हो पाएगा। तो यहां पर क्या होता है, एक particularly simultaneous peripheral operation online, कि इन दोनों के बीच में जो डेटा बिट जाए वो फास्ट हो जाए, और उसके लिए क्या होता है, स्टोरिंग डिवाइस बनाया जाता है। तो यही क्या है, साइमल्टेनियसली जो पेरिफेरल डिवाइसेज जो स्लो है उनके बीच में फास्ट डेटा चला जाए, तो data is saved in storage until the program request for it. तो वो जो डेटा है चूंकि स्लो होगा तो डेटा को सेव कर लिया जाता है और फिर उसके बाद प्रोसेस होता है। तो इससे जो हमारे कंप्यूटर से अन्य डिवाइसेस जो स्लो जुड़ रही हैं वो फास्टली काम कर पाती हैं। ये है स्पूलिंग। समझ में आया बात आपको? देखो ये बाइनरी वाला मैंने पूरा टॉपिक आपको पढ़ा दिया है अच्छे से, तो मैं इस पर बात नहीं करूंगा। ये सब मैंने बेटा पढ़ा दिया है, software, utility program, operating system, assembler, compiler, interpreter, operating system. Operating system के बारे में एक बार हल्का सा पढ़ लो, शायद बहुत पहले पढ़ाया था। हमारा जो हार्डवेयर है वो और भी अंदर है। हार्डवेयर के ऊपर किसका कंट्रोल होता है? कर्नल का, ठीक है, कर्नल का हार्डवेयर। मैंने आपको शायद ये डायग्राम बना के बताया होगा, आपको याद आ रहा होगा कि ये है हार्डवेयर। हार्डवेयर को कंट्रोल करता है कर्नल।
कर्नल के बाहर जो है ऑपरेटिंग सिस्टम कर्नल की मदद से ऑपरेटिंग सिस्टम ओएस कर्नल की मदद से हार्डवेयर से बात करता है। ऑपरेटिंग सिस्टम के कारण, ऑपरेटिंग सिस्टम के कारण ही एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर्स काम करते हैं जो हमारे लिए यूजर के लिए बने होते हैं, और अल्टीमेटली एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर की मदद से यूजर जो है पूरे ऑपरेटिंग सिस्टम से कम्युनिकेट करता है। These are all the feature of an operating system. Kernel जो कि हार्डवेयर को गवर्न कर रहा है, मेमोरी मैनेजमेंट करने का काम किसका है, ऑपरेटिंग सिस्टम का। प्रोसेसेस जो चल रहे हैं, जो भी जो भी प्रोसेस जाते हैं सीपीयू के अंदर, वो प्रोसेस होकर आउटपुट जनरेट होता है, प्रोसेस मैनेजमेंट है। Device management, file management, storage management और यूजर इंटरफेस। यूजर इंटरफेस भी बहुत ही अच्छा प्रोवाइड किया जाता है ताकि यूजर को इंटरेक्टिव लगे, जैसे ग्राफिकल यूजर इंटरफेस आजकल प्रोवाइड कर दिया गया है। Storage management, file management, device management, इतनी सारी डिवाइसेस कंप्यूटर से कनेक्ट होती है, ऑटोमेटिकली वो काम करना शुरू कर देती है, है ना, यस और नो। डिवाइस मैनेजमेंट, अपने आप मेमोरी पर कहाँ डेटा को स्टोर करना है वो सब मेमोरी मैनेजमेंट। तो these are the layered structure of operating system, जो ऑपरेटिंग सिस्टम ऐसे काम करते हैं। तो ये memory management, process management, process का मतलब प्रोसेस की जॉब शेड्यूलिंग होती है कि भाई किस किस जॉब की या किस प्रोसेस की पहले प्राथमिकता है, वो एप्लीकेशन पहले रन होगी। और आजकल तो हमारे जो माइक्रो प्रोसेसर्स हैं वो multi programming, multi user, multitasking, हर तरह के फीचर्स रखते हैं। तो सीक्वेंस में सर एक बार डीएनएस को एक्सप्लेन कर दीजिए। डीएनएस, डीएनएस वहां पर आएगा जहां पर हम लोग जो एप्लीकेशन लेयर की प्रोटोकॉल पढ़ रहे थे। डीएनएस, डोमेन नेम सिस्टम, क्या फुल फॉर्म है? डोमेन नेम, वैसे कई बार बताया मैंने ये, शायद कोई क्लास ना लियो तो बात अलग है। डोमेन नेम सिस्टम, कई बार इसको सिस्टम की जगह सर्वर भी कह देते हैं। तो बहुत सिंपल है, बहुत सिंपल है डीएनएस। किसी को कोई डाउट है तो क्वेश्चन पूछते रहना बीच बीच में, है ना, बट कंप्यूटर से रिलेटेड ही पूछना। अभी कंप्यूटर से, कंप्यूटर का जो यूआरएल होता है ना, यहाँ पर हम लोग क्या लिखते हैं वेब ब्राउजर पे, W W W dot adda247 dot com ऐसे लिखा। तो अड्डा 247 क्या है, ये डोमेन नेम है। और डोमेन नेम का मतलब ये, देखो ये हमने क्यों बनाया, क्योंकि हम लोग इसको समझ सकते हैं, लेकिन एक्चुअल में मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको आईपी एड्रेस पढ़ाए थे ना, अभी अभी थोड़ी देर पहले, आठ दस पंद्रह बीस मिनट पहले, class A, class B, class C, class D और क्लास ई, पांच प्रकार के आईपी एड्रेस होते हैं। उनकी पूरी लिस्ट को बता भी दिया कि भाई वन से एक सौ सत्ताईस, एक सौ अट्ठाईस से one ninety one, one ninety two से दो सौ तेईस, दो सौ चौबीस से दो सौ उनचालीस, दो सौ चालीस से दो सौ पचपन। तो ये तो एक्चुअल में ये तो है ना हमने हमारी सहूलियत के लिए बना लिया, लेकिन एक्चुअल में इसका एक आईपी एड्रेस होता है। मान लीजिए इस हमारे जो अड्डा 24/7 का आईपी एड्रेस 138.15.127.24, मान लीजिए ये आईपी एड्रेस इस वेबसाइट का। तो एक्चुअल में ये तो हमने हमारे यूजर फ्रेंडलीनेस के लिए रख लिया, बट जब जैसे आप लोग adda247 डालते हैं ना तो एक डीएनएस सर्वर होता है, डोमेन नेम सिस्टम। यहां से क्या हो गया कि भाई adda247 का अपना एक यूनिक आईपी एड्रेस है, दूसरी जो भी वेबसाइट है उनका अपना एक यूनिक आईपी एड्रेस है। तो वो आईपी एड्रेस क्या होता है, जैसे हम लोग एंटर करते हैं डीएनएस सर्वर से वो आईपी एड्रेस मिल जाता है। अब हमें एक कंप्यूटर की भाषा में रिमोटली, मान लीजिए ये मुंबई में या कहीं पर भी सर्वर पर रखी हुई हमारी adda247 की वेबसाइट, तो फिर क्या हो गया, अब आईपी एड्रेस आ गया, तो अब हमारा राउटर की मदद से डेटा पैकेट जाएगा और रिक्वेस्ट होगी मुंबई में बैठे हुए सर्वर से adda247 का वेब पेज खुल के एचटीटीपी के रूप में, हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल के रूप में ये डेटा जो है यहाँ पर डिलीवर हो जाएगा। तो ये हमको बेसिकली जो ह्यूमन रीडेबल फॉर्म में वेबसाइट के नेम है उसके आईपी एड्रेस को प्रोवाइड करने का जो काम है वो डोमेन नेम सिस्टम का है। ये एक एप्लीकेशन लेयर की प्रोटोकॉल है। समझ में आ गई बात? Have you got my point? ठीक है, ठीक है। कितने क्वेश्चंस आएंगे? 8 से 10 क्वेश्चन आएंगे सागर, है ना सागर, 8 से 10 क्वेश्चन आएंगे। चले आगे बढ़े। यस यस, चलिए। तो memory management, process management, data management, file की लोकेशन कहां पर सेव करना है वो फाइल मैनेजमेंट है, है ना। Keep track on the file system. जैसे हमारे, अ, विंडोज में फैट सिस्टम होता है, file allocation table, file allocation table. तो अलग-अलग तरह से डेटा का भी अपना एक स्टोरेज का फॉर्मेट होता है कंप्यूटर में, कैसे स्टोर होगा। फाइल मैनेजमेंट फाइल को मैनेज कर रहा है, डिवाइस मैनेजमेंट अलग-अलग जो डिवाइसेस कनेक्ट होती है उनको मैनेज करना, प्रोसेस मैनेजमेंट जो कंप्यूटर सीपीयू के पास जो प्रोसेसिंग के लिए जो डेटा जा रहा है, है ना, प्रोसेस वो क्या होएगा, वो प्रोसेस मैनेजमेंट है। मेमोरी मैनेजमेंट में क्या होता है, हमारी मेन मेमोरी को तो बहुत ऑप्टिमली यूटिलाइज करना होता है क्योंकि इतनी सारी फाइलें उसके अंदर जाती हैं। रैम में जाने के बाद सीपीयू में जाती है, सीपीयू जो आउटपुट देता है वो वापस से रैम में आती है। तो रैम की मेमोरी को पूरी तरह से ट्रैकिंग, ट्रैकिंग रहता है, तो वो जो ब्लॉक्स वगैरह है वो मेमोरी मैनेजमेंट है, मेन मेमोरी का मेमोरी मैनेजमेंट है। डिस्क मैनेजमेंट भी करता है, मतलब हमारा डेटा कहाँ पर सेव होगा, हम बोलते हैं ना कि डी ड्राइव में जाके स्टोर हो, तो ये भी किसका काम है, ऑपरेटिंग सिस्टम का।
स्टोरेज मैनेजमेंट हमारे हार्डवेयर में, कौन सा, हार्ड डिस्क ड्राइव में, डिस्क शेड्यूलिंग वगैरह, तो ये स्टोरेज मैनेजमेंट हमारे को ऑपरेटिंग सिस्टम एक सिक्योरिटी भी प्रदान करता है और इनबिल्ट जो है एंटीवायरस फायरवॉल वगैरह होता है। और ये फायरवॉल जो है मैंने बताया था अनऑथराइज्ड एक्सेस को रोकता है। जॉब अकाउंटिंग चलता है, it keep track on time and sources various user. Job accounting का मतलब क्या है कि आ, कौन सी पहले सर्विस होगी, कौन सी बाद में होगी, उसका सीक्वेंस होता है। और एरर डिटेक्टिंग एड, किसी प्रकार की एरर होती है ऑपरेटिंग सिस्टम अपने आप उसको कोऑर्डिनेट करता है ऑटोनॉमस तरीके से। Is it clear? Good morning, good morning, good morning. यहां तक यदि सारी बातें क्लियर हो गई है तो आगे बढ़ते हैं। कितने प्रकार के कंप्यूटर होते हैं? एक होता है बैच ऑपरेटिंग सिस्टम, एक मल्टी प्रोग्रामिंग जिसमें टाइम शेयरिंग, कई सारे यूजर उसमें यूज कर सकते हैं, डिस्ट्रीब्यूटेड अलग अलग कोने में है। रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम जो मैंने बताया था आपको थोड़ी देर पहले आज ही की क्लास में, सॉफ्ट रियल टाइम सिस्टम जिससे किसी की मृत्यु या जानमाल की हानि नहीं होगी। हार्ड रियल टाइम सिस्टम में बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा। रियल टाइम का मतलब समय एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है। जैसे एयरक्राफ्ट का जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो हार्ड रियल टाइम सिस्टम है, क्योंकि माइक्रो सेकंड में भी डिले हो गया तो मिसाइल कहीं और गिर जाएगी। सॉफ्ट रियल टाइम सिस्टम हमारे जो ऑडियो वीडियो होते हैं, मैं बोल रहा हूँ टाइम लैग करेगा मेरे आवाज़ में और मेरे आवाज़ में और मेरे वीडियो में, तो आपको मज़ा नहीं आएगा वीडियो, लेकिन उससे किसी की मृत्यु या ऐसा कुछ नहीं हो रहा है, जान माल की हानि नहीं हो रही है, ठीक है। तो soft real time system. Single user का मतलब तो सिंगल यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम होते हैं। तो बैच ऑपरेटिंग सिस्टम क्या है? User of the batch operating system do have interact with computer directly, वो कंप्यूटर से डायरेक्टली जो है इंटरेक्ट कर सकता है user. Each user prepare his job on an offline device like punch card and submit it to computer operator. Batch का मतलब क्या है कि अलग अलग बैचेज में जो यूजर्स हैं वो काम कर सकते हैं। और डिसएडवांटेज क्या है कि भाई ये ऑफलाइन होगा तो interaction between the user and job वो उसमें कोई लैकिंग देखने को मिलेगा। स्पीड ऑफ प्रोसेस वो स्लो हो जाएगा, आउटपुट जो है वो बहुत टाइम लेगा। और इसमें क्या होगा, ज़्यादातर समय तक सीपीयू को हम लोग, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट को हम लोग ऑप्टिमाइज तरीके से यूज नहीं कर पाएंगे, क्योंकि वो बार बार निठल्ला हो जाएगा बीच बीच में, क्योंकि जॉब नहीं आई तो वो निठल्ला हो गया। बैच मल्टी प्रोग्रामिंग में क्या होता है, साइमल्टेनियसली बहुत सारे प्रोग्राम सीपीयू में जाते हैं, प्रोसेस हो सकते हैं, लेकिन जॉब को ना, बहुत सारी जॉब होती है उसको कईयों को पीछे वाली जॉब को वेट करना होता है जिस समय पर एक जॉब प्रोसेस हो रही होती है हमारे सीपीयू पे। और इस तरह की जॉब शेड्यूलिंग को हैंडल करना कि भाई पहले कौन सी जाएगी, प्रायोरिटी जाएगी, तो है ना, LIFO FIFO, last in first out होगा या फर्स्ट इन फर्स्ट आउट, कौन सी जॉब पहले जाएगी, उसके लिए शेड्यूलिंग थोड़ा सा टफ हो जाता है। टाइम शेयरिंग में क्या होता है, अलग अलग यूजर अलग अलग रिमोट एंड से जो ऑपरेटिंग सिस्टम है उसके साथ में टाइम शेयरिंग कर रहे होते हैं।
नहीं नहीं साइंस की जो क्लास है वो लगभग आठ पैंतालीस से लूँगा बेटा, एट फोर्टी फाइव साइंस की क्लास एट फोर्टी फाइव पर होगी बेटा, ठीक है। हाँ, साइंस की क्लास होगी एट फोर्टी फाइव पर, ठीक है। चलिए यहाँ तक सारी बात क्लियर। डिस्ट्रीब्यूटेड ऑपरेटिंग सिस्टम अलग अलग जगह पर, डिस्ट्रीब्यूटेड का मतलब क्या है, रिमोटली अलग अलग दुनिया के कोने पे इंटरनेट से कनेक्टेड है, तो वो डिस्ट्रीब्यूटेड ऑपरेटिंग सिस्टम है, राइट, है ना। लेकिन ये डिस्ट्रीब्यूटेड है, जैसे डिस्ट्रीब्यूटेड ऑपरेटिंग सिस्टम में हमारे जो ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी है, blockchain technology, blockchain technology दुनिया की सबसे सिक्योर टेक्नोलॉजी में से एक है, और जो क्रिप्टो करेंसी वो इसी पर काम करती है, क्रिप्टो करेंसी। और ब्लॉकचेन में ब्लॉक्स होते हैं जो अलग अलग रिमोटली कनेक्टेड जो कंप्यूटर है, जो बिटकॉइन माइनिंग कर रहे हैं, बिटकॉइन को जनरेट कर रहे हैं, यदि यहाँ पर कुछ अपडेट होगा तो इस एंड पर भी अपडेट हो जाएगा, सब जगह अपडेट हो जाएगा। ये होता है ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी। तो डिस्ट्रीब्यूटेड ऑपरेटिंग सिस्टम थोड़ा सा स्लो होते हैं क्योंकि अलग अलग जगह पर सब जगह से ये मिलकर काम कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं लेटेंसी का गैप आ जाएगा। लेटेंसी दूर दूर है तो टाइम गैप आ जाएगा, लेटेंसी गैप आ जाता है, तो इसलिए थोड़े से स्लो हो जाते हैं लोड वगैरह। तो ये आपको याद रखना। डिस्ट्रीब्यूट सिंगल यूजर तो कोई दिक्कत ही नहीं, आपके जो विंडोज़ 95, विंडोज़ एक्सपी, ये सिंगल मतलब एक यूजर के लिए बने होते हैं, सिंगल यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम। एक मिनट देख लेता हूँ कहाँ तक पहुँच गए हम लोग। आहा डिस्कार्ड, ओहो क्या बात है भैया, अरे हम तो पहुंच गए यार, फिनिशिंग पे आ गए हम लोग, सारी चीजें खत्म कर दी हैं यार कंप्यूटर की most of the time. Hard real time system, लगभग क्लास ओवर होने वाली है। गुड मॉर्निंग, इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देना, ये आखिरी क्लास है आपकी कंप्यूटर की। और आपका कोई डिमांड है कंप्यूटर में, आपको लगता है कि सर ये वाला टॉपिक नहीं हुआ है, तो you know all, आप सभी जानते हैं मेरा एक टेलीग्राम आईडी है Rudra sir Adda247, Adda247, ये टेलीग्राम आईडी को ज्वाइन कर लेना। यहाँ पर आपको जो है जो भी सजेशन देना है आपको कि सर कंप्यूटर में ये पढ़ा दीजिए, तो मैं पढ़ा दूंगा आपके एग्जाम से पहले। गवर्नमेंट स्कीम इंग्लिश वाला सेगमेंट वो अब अब कंप्यूटर नहीं होगा सुबह छः बजे, ठीक है। रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम में क्या होता है, what is real time operating system? Real time मैंने आपको बता दिया था अभी, है ना, इंडस्ट्रियल कंट्रोल, उसमें टाइम का सिंक्रोनाइजेशन बहुत इंपॉर्टेंट होता है। गुड मॉर्निंग सभी को, गुड मॉर्निंग। तो हार्ड रियल टाइम सिस्टम में रोबोट्स एप्लीकेशन, यहाँ पर क्या होता है, क्रिटिकल टास्क कंप्लीट ये ऑन टाइम होने ही चाहिए, ऑन टाइम ना भी हो तो लेस स्ट्रिक्ट होता है। कौन सा? Soft real time system. तो in this system the time constant is less strict, है ना। Multimedia, virtual reality, advance scientific project like under sea exploration, हम लोग जो अंडर सी एक्सप्लोरेशन करते हैं, प्लानिटरी रोवर्स, तो यहाँ पर यहाँ पर आपको एक बार को इस फाइल को जरूर देख लेना यार, ये मैंने ऑलरेडी टेलीग्राम पर जो मैंने बताया उस पर प्रोवाइड किए। एंड्रॉयड एक कैसा ऑपरेटिंग सिस्टम है, ये गूगल का एंड्रॉयड है। और आ, यार एक चीज कर लेना, एंड्रॉयड, एक काम आप कर लेना सब लोग, एंड्रॉयड का लेटेस्ट वर्जन कौन सा है, है ना, एंड्रॉयड का लेटेस्ट वर्जन कौन सा है वो सर्च कर लेना। अभी सुनो, कॉपी में लिखो सब लोग, एंड्रॉयड का लेटेस्ट वर्जन कौन सा आया है, कॉपी में लिखो, वो सर्च करो गूगल पे और पता करो कौन सा है लेटेस्ट वर्जन, है ना। मुझे ध्यान नहीं है देखो, क्योंकि मैं बहुत सारी चीज़ों में एंगेज हूँ, मुझे ध्यान नहीं है क्योंकि ये लेटेस्ट होता है तो करंट से मैं इतना अपडेटेड नहीं हूँ। दूसरा, आ, आपका जो एप्पल है, एप्पल का जो लेटेस्ट वर्जन आया है, एप्पल का जो आईओएस है उसके लेटेस्ट वर्जन का नाम क्या है, ये जरूर सर्च कर लेना। कर लेंगे, कर लेंगे ना सर? कल नहीं होगी क्लास, होगी, कंप्यूटर की नहीं होगी, कंप्यूटर की लास्ट क्लास है। कंप्यूटर मैंने बहुत पढ़ा दिया है, मुझे नहीं लगता कि इससे ज़्यादा आप कंप्यूटर आपके काम का है, ठीक है। और कोई यदि आपको लगता है कि सर ये वाला टॉपिक नहीं हुआ है तो मैंने बता दिया टेलीग्राम आईडी, वो लिख लीजिए। और अभी एग्ज़ाम हैंडलिंग का सेशन जो है वो मैं बता दूंगा आपको, एग्ज़ाम हैंडलिंग आ, अभी बता देता हूँ। तो ये एंड्रॉयड जो है ये एक open, open source operating system है। Other terms cold boot, warm boot, firmware और मिडिलवेयर। कोल्ड बूट का मतलब जब आप शुरुआत से कंप्यूटर को, बिल्कुल कंप्यूटर ऑफ था, आपने कॉर्ड लगाई और फिर नए सिरे से कंप्यूटर को ऑन किया, तो इसमें पूरा समय लगता है, बूटिंग प्रोसेस एक लेंदी टाइम है, तो ये कोल्ड बूट है। वार्म बूट में आप रीस्टार्ट यदि करते तो वार्म बूट। फर्मवेयर क्या होता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पूछा जाता है। What is firmware? Firmware is a software program that written to a hardware device. एक हार्डवेयर डिवाइस के लिए जो प्रोग्राम लिखा जाता है, अलग अलग हार्डवेयर के लिए अलग अलग कोड होते हैं क्योंकि उनका हार्डवेयर इंफ्रास्ट्रक्चर अलग अलग होता है, ठीक है। तो it allows the hardware to be updated, तो इसके लिए हमारे हार्डवेयर को अपडेट करने की आवश्यकता होती है। The content are saved when hardware device is turn off और लूजेज इट्स एक्सटर्नल। तो यहां पर कंटेंट खत्म हो जाएगा जैसे रैम में होता है, तो यहां पर हार्डवेयर के ऊपर जो कोडिंग किया जाता है वो फर्मवेयर है। Middleware is a software layer situated between application and operating system. तो मैंने भी आपको क्या बताया था, सबसे पहले तो हार्डवेयर आ गया, हार्डवेयर के ऊपर कर्नल कंट्रोल कर रहा है, कर्नल एक एप्लीकेशन सिस्टम सॉफ्टवेयर है, कर्नल की मदद से ऑपरेटिंग सिस्टम काम करता है। ऑपरेटिंग सिस्टम और जो एप्लीकेशन एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होते हैं जो हमारे हमारे लिए यूजर के लिए मदद के लिए होते हैं, तो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर ऑपरेटिंग सिस्टम के बीच में जो बात कम्युनिकेट करवाने वाले जो सॉफ्टवेयर वो मिडिलवेयर। समझ में आ गया मिडिलवेयर कौन है? एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर जो यूजर की मदद के लिए बने और ओएस के बीच में जो बात करवाने वाले हैं वो मिडिलवेयर। किस किस की क्लास होगी? सारी क्लासेस होंगी, आज शाम तक सारी क्लासेस चलेंगी। मैं बोल रहा हूं कि अब कंप्यूटर की क्लास नहीं लूंगा, कंप्यूटर में सब पढ़ा दिया, बाकी सारी क्लासेस होंगी, ठीक है। Is it clear? आगे चलें, मिडिलवेयर हो गया, फर्मवेयर, है ना। तो धन्यवाद, thank you so much. कैसा लगा कंप्यूटर का? ये आखिरी क्लास थी। आप आ, आप अपना फीडबैक जो है यार गाइस, आप लोग अपना जो फीडबैक है कि यार आ, मैंने बहुत मेहनत करी आपके लिए कंप्यूटर की, सिंसियरली जो भी क्वेश्चंस थे, थ्योरी पढ़ा दिया था मैंने आपको, सब कुछ पढ़ा दिया था। तो ज़रूर इस वीडियो के नीचे, इस वीडियो के नीचे आप अपने जो जो स्टेटमेंट्स हैं, कैसा लगा आपको सेशन, कैसा लगा आपका एक्सपीरियंस कैसा था, वो ज़रूर जब ये वीडियो ख़त्म हो जाए तो उसके नीचे कमेंट के तौर पे, वीडियो के नीचे जो कमेंट आते हैं ना, वो वो है ना, ठीक है। सारी क्लासेस का टाइम बता दीजिए। आप इस चैनल पर जुड़े रहिए, क्लास लगातार आती जाएंगी। अभी आठ पैंतालीस पर साइंस की आ जाएगी, उसके बाद दस बजे क्लास आ जाएगी, फिर बारह बजे आ जाएगी, और ऐसे पाँच से छः बजे तक भी, छः बजे तक भी क्लास है। फिर रात में आठ से दस, आठ से दस बजे मेरी आईएएस वाले पे इंग्लिश वाली क्लास हो जाएगी, ठीक है। तो लगातार क्लास ही क्लास है, है ना, ठीक है, लगातार क्लास चलती रहेंगी इस चैनल पे। और एक तारीख तक फीडबैक जरूर दीजिएगा। और एक एक जो मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, आप लोग सभी यार गाइस, ये जो ये जो है आपका इंटरनेट पे जाएंगे, इंटरनेट पे जाएंगे और यहाँ पर आ जाए यार, यहाँ पर यूट्यूब को खोल लेंगे। यूट्यूब खोल लिया, यूट्यूब में एक चीज़ सर्च कर लेंगे यार गाइस, एक चीज़ सर्च कर लेंगे, exam handling, exam handling, exam handling और रुद्र, मेरा नाम रुद्र है ना, आपको पता है, रुद्रा, Rudra Sir EPFO, ऐसा सर्च कर लेना है, शायद आपको वीडियो मिल जाएगा। अरे यार इंग्लिश खुल जाता है उठ के, पता नहीं कैसे टैगिंग की है, पता ही नहीं क्या कर रहे हैं। खैर आप लोग जो है ना हमारी वेबसाइट पर जाएंगे, आप लोग I S P C S वाली वेबसाइट पर, ये I S P C S वाला जो हमारा चैनल है ना, इस पर जाएंगे, ठीक है, I S P C S वाले चैनल पर जाएंगे और यहाँ पर ना लाइव में या पास्ट लाइव में जाएंगे तो आपको एक ये वाला सेशन दिखेगा, ये वाला सेशन दिखेगा, है ना, आ, ये वाला सेशन दिखेगा आपको। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन है यार, कल ही लिया है मैंने, है ना, शायद आ जाएगा इक्कीस घंटे पहले। हाँ ये रहा, ये वाला बेटा वो सेशन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ये UPSC EPFO exam handling, exam handle है ना, एग्जाम हैंडलिंग ना लिख के एग्जाम हैंडल लिख के देखते हैं एक बार, एग्जाम हैंडल क्या आएगा। ये वाला सेशन है वैसे वो है ना, ये वाला एग्जाम हैंडलिंग ये वाला सेशन है, ठीक है, ये देख लेना आप लोगों के लिए फ़ायदा करेगा। ठीक है, thank you so much, आपकी क्लासेस बहुत हेल्पफुल रही। Khushboo thank you. Peter sir सारी क्लासेस का टाइमिंग एक बार बता दीजिए। नहीं बता पाऊंगा बेटा इतना, सारी क्लास लगातार बता दिया ना, इसके बाद लगातार क्लासेस ही क्लासेस आती रहेंगी। आ, आगे की क्लास देखते रहिए, है ना, इस चैनल पर जुड़े रहिए, सारी क्लासेस आती चली जाएंगी। आप इस चैनल पर जुड़े रहिए, बस लाइव देखते जाएंगे, नेक्स्ट के बाद नेक्स्ट क्लास आती रहेगी, रात भर दिन भर। Really thankful Ravikant, thank you यार। मैंने आपको बता दिया टेलीग्राम चैनल पर और जुड़ जाना है ना। रुद्रा सर Adda247, बहुत इन्फॉर्मेटिव, डाउट क्लियर हुए। Nidhi thank you, thank you, thank you, thank you. जरूर आप लोग नीचे कमेंट में और बता देंगे। और एक और चीज़, एग्जाम हैंडल रुद्र सर, ये वाला सेशन है, ठीक है। और ये वीडियो देखने पर 20 से ज़्यादा क्वेश्चन आप जो नुकसान कर लेते हैं क्योंकि आपको एग्जाम हैंडल नहीं कर पाते हैं रियल एग्जाम, तो वो आपका हो जाएगा। तो ये है वो UPSC EPFO कैसे करें 2 जुलाई के एग्जाम को हैंडल। हाँ नहीं आ रहा है इसका मतलब, ठीक है। I think यहाँ तक सारी बातें क्लियर हो गई होंगी। Thank you so much, God bless you all. आज के सेशन को यहीं रोकता हूँ। जय हिंद, जय हिंद, जय हिंद, बाय बाय। शेयर कर देना वीडियो को, लाइक कर देना। और हाँ, यदि आप लोग एक प्रॉपर तैयारी करना चाह रहे हैं, मैं आपको बता दूं कि हम लोग है ना पूरा सिलेबस आपको कवर करवाने वाले हैं, पूरे आरएस की और स्टेट PCS की तैयारी करवाने वाले हैं आपकी, ठीक है ना। तो ये वो शेड्यूल है, देख लो। जैसे आपकी 3 जुलाई को, ये जो 2 जुलाई को पेपर खत्म होगा, उसके बाद हम लोग उत्तर प्रदेश, राजस्थान, हरियाणा, मध्य प्रदेश, बिहार, उत्तराखंड, झारखंड, जम्मू कश्मीर सभी के स्टेट PCS की प्रॉपर क्लासेस चलेंगी। तो ऑल स्टेट PCS जो भी हैं, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, बिहार, उनका पूरा टाइम स्लॉट, ये जितने भी फैकल्टीज हम लोग पढ़ा रहे थे आपको स्टेट PCS पे पढ़ाने वाले। और आरएएस जो है, RAS Rajasthan administrative services, RAS की 905 वैकेंसीज हैं। आप इस एग्जाम के तुरंत बाद अगले दिन से जुड़ जाना, है ना, ठीक है। हाँ, you are a really energy boost, हम आपके लिए कभी नहीं भूल पाएंगे। Thank you बेटा, ठीक है। तो ये टाइमिंग जो है, इस एग्जाम के खत्म होते ही हम लोग आपको ऐसे एग्जाम जो कि ऑफिसर बनाएगा आपको, आप लोग यहाँ पर स्टेट PCS की तैयारी कर पाएंगे। तो जितने भी फैकल्टीज आपको पढ़ा रहे थे वही सब फैकल्टीज यहाँ पर आपको पढ़ाने वाले हैं। उम्मीद करता हूँ ये बात भी आपको समझ में आ गई होगी। और आप लोगों को जब भी कभी कोई भी कोर्स लेना है तो कूपन कोड आप लोग Y583 का प्रयोग करके हमारे डेडिकेटेड जो कोर्सेज हैं उनमें आप लोग एनरोल कर सकते हैं। हमारे जो डेडिकेटेड कोर्सेज हैं, है ना, उनको आप उनको आप एनरोल कर सकते हैं। तो Adda247 पर जाकर आप लोग जो है आ, हमारे कोर्सेज ले सकते हैं। ये कोर्सेज में जाएंगे, UPSC में जाएंगे। मैं आपको ब्रीफली बता दूं, परिणाम बैच पूरी तरह से हिंदी माध्यम के लिए बैच है और UPSC सिविल सर्विसेज। ये रिजल्ट ओरिएंटेड बैच जो है ये इंग्लिश और बाइलिंगुअल हिंदी और इंग्लिश के लिए है, और एथिक्स और अलग अलग पेपर्स के भी दिए गए हैं क्लासेस। तो आप लोग जिस भी बैच में ले, जैसे हिंदी माध्यम का परिणाम बैच 3 जुलाई से स्टार्ट हो रहा है, जैसे आपका एग्जाम फिनिश होगा, तो यदि आप हिंदी मीडियम से तैयारी करना चाहते हैं आप लोग कूपन कोड Y583 का प्रयोग कर सकते हैं। ये तो ये क्या हो जाएगा, अट्ठारह हज़ार सात सौ रुपये में आपको कोर्स मिल जाएगा Adda247 की ऐप से लेंगे तो, Is it clear? इसी प्रकार से, इसी प्रकार से यदि आप जो हैं, यदि आप UPSC EPFO यहाँ पर जाएंगे, रिजल्ट ओरिएंटेड बैच है। फिर यदि आप लोग जो स्टेट PCS की तैयारी करना चाहते हैं, राजस्थान, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, बिहार, तो उनके भी बैचेज हैं और ये लगभग आपको बत्तीस बत्तीस सौ या इकतीस सौ में और छब्बीस सौ, सत्ताईस सौ में, जो पूरे भारतवर्ष में कोई कोई भी इतने अफोर्डेबल कोर्सेज और इतने क्वालिटेटिव कोर्सेज नहीं देते हैं, तो आप लोग Y five eight three coupon code लगाकर इसमें एनरोल कर सकते हैं। फिर जुडिशियरी के लिए यदि आप तैयारी कर रहे हैं तो जुडिशियरी के लिए भी डेडिकेटेड सभी स्टेट के बैचेज अवेलेबल हैं। इसी तरह से वाई फाइव एट थ्री आपको क्या याद रखना है, coupon code Y five eight three. Good morning, good morning बेटा। UPSC ऑप्शनल के भी डेडिकेटेड बैचेज अवेलेबल हैं। ऑप्शनल में आप ज्योग्राफी, हिस्ट्री, हिंदी साहित्य, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन इत्यादि पढ़ सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं आपको ये सेशन बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। इसी तरह से पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए और कर दिखाओ कुछ ऐसा कि दुनिया करना चाहे आपके जैसा। God bless you all. Thank you so much. Thank you everyone.